बेसिक सा। अब आपके एग्जाम में आया हुआ एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को करेंगे और फिर हम समझेंगे कि क्या है एक्चुअल पोजीशन और आपको कितना समझ में आया है। 2017 एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन सभी बच्चे को क्लियर विजुअल है, एक बार आप बता दीजिएगा, नहीं होगा तो मैं पढ़ूँगा क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है इसलिए थोड़ा जूम नहीं कर पाएँगे इसको, तो आप बता दीजिए क्वेश्चन क्लियर है हर किसी को। स्क्रीन शो नहीं हो रही बच्चों को। अब बताइए, अब एक बार देखिए मैंने थोड़ा सा साइड कर दिया है, क्लियर। चलिए चलिए स्टार्ट करते हैं। कॉन्सेप्ट क्या कहता है, हमने लास्ट क्लास में हालाँकि करा था। कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि अगर हमारा एसेट, एसेट्स अगर हमारा कम होता है, माइनस होता है, या तो एसेट्स हमारा बढ़ता है, तो माइनस होने का मतलब हमारा रिकंस्ट्रक्शन से एंट्री करेंगे, और बढ़ेगा तब भी रिकंस्ट्रक्शन से एंट्री करेंगे। बढ़ेगा तो फायदा है तो क्रेडिट हो जाएगा, घटेगा तो नुकसान है तो डेबिट हो जाएगा। एसेट्स के बाद अगले पॉइंट पे चले हम लाइबिलिटी। लाइबिलिटी के अंदर अगर बढ़ेगा तो नुकसान है तो डेबिट हो जाएगा, और घटेगा तो फायदा है क्रेडिट हो जाएगा। इसी बेसिस पे हमने काम स्टार्ट किया था। सवाल करेंगे ना, इस सवाल के अंदर हम सारी चीजें करने वाले हैं विद बैलेंस शीट। आपको एक बैलेंस शीट गिवन है, कहता है हमारे पास प्रेफरेंस शेयर एंड बहुत सारी जानकारी गिवन है, और इसमें देखो discount on issue of debenture, profit and loss suspense. आपको मैंने लास्ट क्लास के अंदर लिस्ट लिखवाया था सर। सर कौन सा लिस्ट लिखवाया था? अंडरराइटर कमीशन, डिस्काउंट, डिस्काउंट नहीं लिखा है इसमें, चलो लिख देते हैं डिस्काउंट। ये सारे वो एक्सपेंसेस थे जिसको हमें क्या करना था, जीरो कर देना था, राइट ऑफ कर देना था। क्या कहता है, preference share dividend was arrear for last three year. पिछले तीन साल का प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड एरियर है। It was decide reconstruction of the company as per the following scheme which duly approved by the court. और कोर्ट ने इजाजत दे दिया है कि आप रिकंस्ट्रक्शन करिए।
पहला पॉइंट कहता है preference share convert into seven percent preference share fifty rupees each fully paid. यानी पहले हमारा प्रेफरेंस शेयर जो था वो सौ रुपए वाला था, अब हमने क्या करा, प्रेफरेंस शेयर होल्डर का पहले रेट था सिक्स परसेंट, अब बोला भाई तेरा रेट कर देते हैं, पता है कितना हम, और हम पचास रुपए का ईच फुल्ली पेड अप कर देते हैं, कन्वर्ट कर दिया उसका। यानी तेरे पहले थे पांच हजार शेयर, अब रहेंगे तो तेरे पांच हजार ही शेयर, लेकिन जो पहले तेरे को सौ रुपए वाला था अब उसको कितने में कन्वर्ट कर दिया, पचास में। देखिए जनरल एंट्री कैसे होगा, एक दो आपको देखोगे तो थोड़ा क्लियरिटी बनेगा। एंट्री नंबर ए, हम पहले इस वाले प्रेफरेंस शेयर को यहां से हटाएंगे जो कि हमारा six percent preference share capital account debit, ठीक है, और टू, अब नए वाला प्रेफरेंस शेयर देंगे तो उसको क्रेडिट करेंगे, कितने परसेंट वाला, seven percent preference share capital account. Sir इस बैलेंस शीट में से पूरे पांच लाख खत्म हो जाएगा, और नंबर ऑफ आपको पता है कि कितने थे, पांच हजार थे, तो मैं अगर यहां पे काउंट करूं तो पांच हजार, अब लेकिन मैं पचास रुपए का दूंगा, दैट इज टू फिफ्टी। अब मैच नहीं हो रहा, बाकी हो गया फायदा, तो रिकंस्ट्रक्शन ढाई लाख। पहली एंट्री मैंने कर दिया आपके सामने, किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो बताइए, मैं दोबारा भी बता देता हूं। सर कहानी क्या थी कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर जो पहले से था हमारे बैलेंस शीट में, उसको बोला भाई तू तो अब तेरा छह परसेंट था, अब तेरा परसेंटेज हम बढ़ा रहे हैं, और बढ़ा के कितना कर रहे हैं, तो पहले जो तेरा परसेंटेज था उसको हम बढ़ा रहे हैं, यानी बैलेंस शीट में से तो हट गया, तो इसलिए डेबिट करके बैलेंस शीट से निकल गया। सात परसेंट कर रहे हैं, लेकिन शर्त यह भी है कि तेरे को सौ रुपए का नहीं मिलेगा अब एक प्रेफरेंस शेयर, अब तेरा एक प्रेफरेंस शेयर हो जाएगा पचास रुपए का। अब इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि बाकी के पचास बाद में प्रेफरेंस शेयर होल्डर से मांगेंगे, बोला हमारा शेयर ही पचास का हो चुका है अब। तो ऐसे सिचुएशन में मैंने ढाई लाख रुपए का उसको नए वाला प्रेफरेंस शेयर दे दिया, जो कि कितने परसेंट वाला था, सात, और बाकी का डिफरेंस जो भी था हमारा फायदा हो गया कितने का, पूरे ढाई लाख का, जिसे हमने कहा भेज दिया रिकंस्ट्रक्शन। क्लियर है? पहला पॉइंट बताइए किसी को, एक एक पॉइंट पढ़ के और धीरे धीरे करना है। बी पार्ट कहता है sir equity share shall be reduce to three. अब एक होता है रिड्यूस बाय और एक होता है रिड्यूस टू। अगर मैं रिड्यूस की बात करूं तो इसके अंदर सर दो पॉइंट होते हैं, या तो एग्जामिनर बोल सकता है रिड्यूस टू, या बोल सकता है रिड्यूस बाय, शब्द लगा होगा। जैसे यहाँ पे टू लगा हुआ है मतलब अमाउंट से पहले। अगर मैं रिड्यूस टू कहता हूँ तो इसका मतलब वो उतने का ही बच गया है। अगर मैंने कहा कि दस रुपए वाले हमारा ईच एक शेयर था, इसको रिड्यूस टू कर दो, रिड्यूस टू फोर, तो इसका मतलब नाउ न्यू जो शेयर होगा वो कितने का होगा, चार रुपए का ही होगा। अगर मैं कहता हूँ दस रुपए वाला एक शेयर था और आप इसे कर दो रिड्यूस बाय फोर, इसका मतलब सर जो न्यू वाला होगा वो कितने का होगा, छह का। तो ये फर्क है, और बाकी मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत बच्चों को पता होगा कि क्या है ये, ठीक है। तो हमारे वाले क्वेश्चन के अंदर बोलता है अब तीन का हो गया भैया फुल्ली पेड अप, यानी पहले दस रुपए का हुआ करता था, तो भैया पुराने वाले को तो हटा ही दो। तो equity share capital account debit, मैं बीइंग नहीं लिख रहा, बीइंग वही होगा जो लास्ट क्लास में चर्चा किया था। क्या होगा, प्रेफरेंस शेयर कन्वर्ट इनटू, जो हमारा स्टेटमेंट लिखा है, preference share convert into seven percent preference share and fifty rupees each fully paid up, यानी यही स्टेटमेंट सेम लिखा जाएगा, बस अपनी लैंग्वेज में थोड़ा कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो मैंने क्या लिखा, इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट, पहले इससे से सारा बाहर निकालो, कितना है हमारा चार लाख। अब हम उसको क्या देंगे, नए वाला इक्विटी शेयर टू न्यू। अब बताएगा कौन बताएगा नए वाले इक्विटी शेयर चालीस हजार वालों को कितने रुपए देने हैं। सवाल कहता है कितने देने हैं, तीन, मतलब सर एक लाख। इसके बाद आगे आ जाता है हमारा जो फायदा हुआ उसे कहाँ पहुँचा दे, रिकंस्ट्रक्शन, कितने, दो लाख अस्सी हजार। किसी बच्चे को कोई डाउट?
ये एक जीरो का।
हाँ लगा रहे लगा रहे, दो अस्सी। बीइंग प्रेफरेंस शेयर, ओ प्रेफरेंस थोड़ी है, equity share capital reduce to three per share. बताइए समझ में आ रहा है? तीसरा, the debenture holder agree waive, एक बीस एक बीस, ठीक है। The debenture holder agreed, debenture holder agreed waived, waive का मतलब होता है छोड़ना। मैंने कहा था इसमें शब्दों की कलाकारी होगी एग्जामिनर के तरीके से, वर्ड वो जितना घुमा सकते हैं ट्विस्ट करेंगे, होगा काम आसान। वेव्ड का मतलब छोड़ना, 50% ऑफ एक्रूड इंटरेस्ट, कहता है डिबेंचर होल्डर ने अपना 50% ब्याज ही छोड़ दिया, बोला नहीं लूँगा। यहाँ पे देखिए एक्रूड इंटरेस्ट कितना है, तो ये इसकी बात कर रहे हैं। Debenture holder agree to waive off 50% accrued interest. अब सवाल ये आता है कि भैया इसने 50% छोड़ दिए हैं तो बाकी के 50% लिए हैं या बाद में लेगा? सवाल ये आता है। अगर अभी लिए हैं तो बैंक से पेमेंट करके नक्की करेंगे उसको, अगर बाद में लेगा वो तो फिर हम एज इट इज छोड़ देंगे। तो मैं मान के चल रहा हूँ 50% उसने वेव ऑफ करे, 50% का पेमेंट कर दिया, ये अजम्पशन है। तो आप बताओ मुझे इंटरेस्ट कितने था, इंटरेस्ट कितने थे यहाँ पे सर? 30,000। 30,000 में से 50% तो हमें बोल रहा है कि हम नहीं लेंगे इसके साहब पैसे, तो इसका मतलब 15,000 रुपए का फायदा, प्रॉफिट, और बाकी का 50% दैट इज 15,000 रुपीज को आपके ऊपर दो डिपेंड करता है। मैं कह रहा हूँ जी मैं इसको पेड करूँगा, बात खत्म। तो सबसे पहले हमें इंटरेस्ट को यहाँ से खत्म करना होगा, तो मैंने लिखा interest on debenture debit, interest on debenture debit कितने रुपए सर? 30,000। अब बैंक से भी कुछ पेमेंट करेंगे तो उसके लिए टू बैंक शब्द का इस्तेमाल, जितना पेमेंट करेंगे तो बैंक से कितने पेमेंट करने वाले हैं, और टू, हालाँकि इसकी एक और एंट्री हो सकती है, पहले ड्यू की फिर पेड की, मैं डायरेक्टली पेड कर रहा हूँ, नेट एंट्री कर रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। रिकंस्ट्रक्शन, रिकंस्ट्रक्शन 15,000, तो लीजिए बीइंग क्या होगा, interest on debenture paid, interest on debenture paid, और स्टेटमेंट में लिख सकते हो 50% वेव ऑफ कह सकते हैं, फोरगो बोल सकते हैं, दोनों में से कोई भी शब्द बोला जाता है। बताइए कोई दिक्कत, कोई परेशानी?
रिकंस्ट्रक्शन आपका बोलोगे तो फायदा नुकसान नॉमिनल नेचर का मान लोगे आप इसे। सी पार्ट दोबारा समझना है। सी पार्ट में क्या कहता है कि हमारा ना डिबेंचर होल्डर है भैया, तो अगर मैं बात करूँ तो सवाल में 8% डिबेंचर भी है, कुछ बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो सकते हैं। 8% डिबेंचर दैट इज 2 लाख। अब कहता है कि इसके अंदर इंटरेस्ट भी दे रखा है और इंटरेस्ट that, that is 30,000, दोनों बातें अलग अलग है। ये पैसा भी डिबेंचर होल्डर का है, ये पैसा भी डिबेंचर होल्डर का है। सवाल में कहता है the debenture holder agree way of 50% interest, सवाल में इसकी बात कर रहा है, इसकी तो कोई चर्चा ही नहीं करी है। तो इसके बारे में जो बच्चा सोच रहा है सर डिबेंचर का तो कुछ किया ही नहीं, तो आप गलत सोच रहे हो, इसके बारे में तो सवाल में बोला ही नहीं है कुछ। इसके बारे में बोलता है 50% पेमेंट करके खत्म करो। तो अब 30,000 रुपए का मैंने पह-, सबसे पहले लाइबिलिटी खत्म कर दिया, 15,000 की पेमेंट, 30,000 का 50% क्या होता है 15,000, और बाकी 15,000 नहीं पेमेंट करना, मैं बच गया इसको पेमेंट करने से, फायदा हो गया, तो जिसको मैंने डाल दिया कहां, रिकंस्ट्रक्शन। समझे बात? किसी को दिक्कत? एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, शेयर कैपिटल 5 लाख, डिबेंचर 2 लाख, आउटस्टैंडिंग रेंट 3 लाख, total liability 10 lakh, that is liability. मैंने एक नीचे स्टेटमेंट लिखा, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर या outstanding interest on debenture, outstanding interest on debenture not paid rupees, और आसान कर देते हैं या मैं थोड़ा मुश्किल करता हूं। मैंने बोला outstanding interest on debenture not paid. पहला सवाल मेरा जवाब देना, मैंने सवाल अभी पूछा नहीं है। पहला सवाल मुझे इंटरेस्ट अमाउंट बताइए क्या होगा। इंटरेस्ट अमाउंट जितने बच्चे लाइव सेशन में सभी फटाफट कमेंट में जवाब दे दें, और जितने बच्चे ऑफलाइन है पहले वो भी बता दें क्या होगा।
आप बताओ राहुल क्या होगा? इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर बीस हजार रुपए। सभी बच्चों का लगभग लगभग कहना है सर बीस हजार। सभी बच्चों का जवाब आ गया बीस हजार। और बीस हजार उन्होंने बताया कैसे सर? दो लाख रुपए पे और रेट दे रखा है दस परसेंट और दस परसेंट ही ये जो होता है उसके ऊपर बीस हजार बता दिया। मैंने सेंटेंस में क्या कहा, अलर्ट रहना, मैंने सेंटेंस में कहा कि मैं इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर जो है वो पेमेंट नहीं करूँगा। मैं सिर्फ एक बात जानना चाहता हूँ कि इससे कंपनी को फायदा होगा या नुकसान। मैंने कहा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट मैं पेमेंट नहीं करूँगा। अब बताइए फटाफट ये फायदा होगा या नुकसान? पंसिका का profit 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 profit. कुछ बच्चों को लॉस भी लग रहा है तो बताइए। सभी ने एकदम प्रॉफिट प्रॉफिट प्रॉफिट। कितने बच्चों को लॉस लगता है ऑफलाइन में? सबको प्रॉफिट, लॉस भी है भाई, फायदा लॉस, किसी को लॉस। और क्वेश्चन समझ में आया नहीं आया? मैंने कहा कि जो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है ना, मेरे इंटरेस्ट जो देना था वो आउटस्टैंडिंग है भाई साहब, हमने दिया नहीं, और अब कंपनी ने डिसाइड करा कि अब हम नहीं देंगे भी नहीं। और इंटरेस्ट कितना बनता था, तो आउटस्टैंडिंग कितना रहा होगा, बीस हजार बन सकता आउटस्टैंडिंग। मैंने कहा कि नहीं देंगे। तो जब बोला कि भैया आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट नहीं देंगे, तो मेरा सवाल था कि जब हम उसे इंटरेस्ट नहीं पेमेंट कर रहे हैं तो एज अ कंपनी को ये बेनिफिट हो रहा है या नुकसान हो रहा है। तो नाइंटी परसेंट बच्चों का जवाब जो है वो प्रॉफिट के पॉइंट में आ रहा है। राबिया का पता नहीं एक लाख अस्सी हजार कहाँ से आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा। बताइए अब आपका प्रॉफिट लग रहा है लॉस? क्वेश्चन समझ में आया? क्वेश्चन समझ में आया सभी को? तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा, यहाँ पे जो आंसर होगा, आंसर होगा ना ही प्रॉफिट होगा और ना ही लॉस होगा।
अब मेरी बात सुनिएगा सर, लाइबिलिटी वही है जो इसके अंदर है, जो इसके अंदर है ही नहीं मतलब लाइबिलिटी नहीं, सीधी सी बात है। जो इसके अंदर है ही नहीं बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, तो इसका मतलब वो लाइबिलिटी भी नहीं है। जब ये लाइबिलिटी था ही नहीं और एडजस्टमेंट में कह रहा है कि हम आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को पेमेंट नहीं करेंगे, तो भाई पहले भी हम यही मान के चल रहे थे। अगर मैं पहले कंसीडर करता कि आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट का पेमेंट करना है तो मैं यहाँ लिखता ना आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, और अब लिखने के बाद बोलता मैं पेमेंट नहीं करूँगा या पेमेंट नहीं करना है, तो फायदा था। यानी फायदा या नुकसान आप पहले चेक करोगे आपके पास है या नहीं है। अगर आपके पास पहले है ही नहीं और आपको बोला जाए उसको पेमेंट नहीं करना है, तो इसका मतलब आपका नो प्रॉफिट नो लॉस। बहुत सारे बच्चे जो बोल रहे थे प्रॉफिट या लॉस, ये दिक्कत होती है बच्चों को। मैं एक कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूं, पहले समझो मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। यानी अगर आपने बोला सर इसका पे-, देखो कॉन्सेप्ट क्या बनता है और जो सोच बनती है, जो बच्चों की सोच बनती है, सोच क्या बनती है सर, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है, देना है, और आप कह रहे हो कि नहीं देना है, तो चलो हमें कुछ पैसा देना ही नहीं पड़ रहा, तो इसका मतलब फायदा हो गया। सोचने का ये हमारा नजरिया होता है। लेकिन आप ये भी सोचिए सर आप आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट बोल रहे हो नॉट पेड, लेकिन ये आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट था ही कहां? अगर पहले था ही नहीं आपके बैलेंस शीट में और आप बोल रहे हो नॉट पेड, तो इसका मतलब पहले भी हम मान के चल रहे थे कि नहीं पे करना। अगर आप पहले मान लेते कि पेमेंट करना है तो दिखाते, अगर नहीं दिखाने तो आपके मन में पहले से ये कि आप पेमेंट करने वाले ही नहीं हो, और नीचे बोलते नहीं पेमेंट तो भाई कोई भी नहीं। अगर मैं कह देता कि आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट पेड, तो पहले लाइबिलिटी था क्या आपके पास? पहले आपके पास ये लाइबिलिटी है आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट का? नहीं है। और मैंने कहा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट पेड करेंगे। अब, अब बताओ नुकसान या फायदा? पहले आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है क्या, लेकिन आपको बोला गया पेड करिए, तो लाइबिलिटी था नहीं, और फिर भी हमें लाइबिलिटी का पेमेंट करना पड़ेगा कुछ रीजंस की वजह से, तो अब मेरा क्या होगा? लॉस होगा। समझ रहे हो पॉइंट? यानी सर अगर बैलेंस शीट के अंदर मान लेते हैं इसके अंदर दस हजार रुपए है और मैंने बोला इसको पेड कर दो, तो सर कोई फायदा कोई नुकसान नहीं, दस था दस दे दिया। अब इसके अंदर है ही नहीं और मैंने बोला पेड कर दो, तो आपका टोटल लॉस। इसके अंदर है ही नहीं और मैंने बोला पेमेंट नहीं करना है, तो कोई प्रॉफिट कोई लॉस नहीं। समझ रहे हो? यानी लाइबिलिटी का मतलब वही होता है जो बैलेंस शीट के अंदर हो। समझे बात आप? यहां तक पॉइंट क्लियर है आपको?
अगर ये क्लियर है तो एक एडजस्टमेंट देखते हैं क्या कहता है हमारा। अब ये मैंने इंटरेस्ट का लिया, अब चाहे डिविडेंड का हो चाहे प्रेफरेंशियल डिविडेंड का, कोई भी कॉन्सेप्ट यही फॉलो करना है। क्या कहता है? एरियर, एरियर मतलब outstanding of preferential dividend is to be cancel, यानी प्रेफरेंशियल डिविडेंड होल्डर को कुछ पैसे जो देने थे उसको हम कैंसिल करने जा रहे हैं। तो पहले चेक कर लो भैया, तुमने पहले माना भी था देना है, क्या माना है कि आपने देना है? अगर आप बोलते कि preference share holder dividend, dividend कैसे निकलता, 6% निकाल देते 5 पे, जो कि आता है 30,000 रुपए। आप बोल रहे हो सर 30,000 रुपए प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड पिछले 3 साल से नहीं दिए, इसने लाइन कह दिया है कि पिछले, तो अगर मेरे से पूछो ना सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड, तो मैं कहूँगा सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड कितना है, 90,000। अगर मुझसे पूछते हो कितना बन सकता है तो मैं बोलूँगा 90,000। मैंने बोला कि पेमेंट ही नहीं करनी सर, अगर पेमेंट ही नहीं करनी तो पहले चेक करो कि बैलेंस शीट में एग्जिस्ट है क्या, प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड पहले से बैलेंस शीट में है एरियर। अगर एरियर होता तो यहां लिखा होता ना एरियर प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड 90,000, ऐसे कुछ लिखा होता। क्या है हमारे बैलेंस शीट में पहले से लिखा हुआ? नहीं। और नीचे बोल रहे हो कैंसिल कर रहे हो, तो कोई फायदा कोई नुकसान? इसकी एंट्री करेंगे फिर नो एंट्री, इसकी कोई भी एंट्री। अगर वही यहां पे 90,000 लिखा हुआ होता और नीचे बोल देते कैंसिल, तो फायदा हो जाता हमारा। समझ रहे हो बात को? फिर क्या हो जाता हमारा, फायदा हो जाता। और चाहे मैं बोल देता कि 90,000 में से 50% पे कर रहे हैं तो भी फायदा हो जाता। अगर वही यहां पे प्रेफरेंशियल डिविडेंड ना होता और नीचे कैंसिल की जगह पे मैं लिख देता कि सर पेड करना है अब, तो क्या करते हैं, फायदा या नुकसान? तो लॉस हो जाता, क्योंकि पहले था नहीं लेकिन अब भी मुझे पेड करना पड़ेगा। समझ में आई बात आपको? समझ में आया? तो यानी जो हमारे यहां पे, ये बहुत गर्म हो गया आज तो, जो हमारे क्वेश्चंस के अंदर देखा जाए एडजस्टमेंट 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, डी में कहता है arrear of preferential dividend is to be cancel. आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए सर प्रेफरेंशियल डिविडेंड कैंसिल किया जा रहा है और पहले था भी नहीं और अब कैंसिल किया जा रहा है, मतलब हम पहले से ही कैंसिल मान चुके थे, तो नो प्रॉफिट नो लॉस और इसकी कोई भी एंट्री नहीं हो। इसके लिए आपको नोट देना पड़ेगा, नहीं होगा तो मतलब ऐसा नहीं छोड़ देंगे, लास्ट में नोट देंगे कि point number D preference share dividend हमारा लाइबिलिटी नहीं था और not consider as a liability in the balance sheet and cancel, then no need to any entry pass, कोई एंट्री पास करने की जरूरत नहीं।
चलिए sir, creditor, the creditor agree to waive thirty percent. Waive क्या है? छोड़ देना। तो क्रेडिटर बोलता है जा मैंने तीस परसेंट क्लेम छोड़ दी। भाई क्रेडिटर अगर तू तीस परसेंट क्लेम छोड़ रहा है तो हमारा फायदा हो गया। क्रेडिटर है कितने का चेक करते हैं, तो भैया क्रेडिटर था हमारा एक लाख पचपन हजार का, तो इसका तीस परसेंट अगर हम निकाले तो कितना बनता है, कितने बनते हैं निकालो कैलकुलेटर पे, कैलकुलेटर पे निकालो, छियालीस हजार पांच सौ। यानी सर छियालीस हजार पांच सौ रुपए का जो क्रेडिटर है वो क्रेडिटर को पैसे नहीं देने हैं, बाकी का पैसा दे देंगे, समझ रहे हो? तो यहां पे मेरी एंट्री क्या करेंगे सर, क्रेडिटर अकाउंट डेबिट और टू रिकंस्ट्रक्शन पैंतालीस छियालीस हजार पांच सौ। अब बच्चे का एक का सवाल आएगा, सर इसका ऐसे नहीं करेंगे कि सारा क्रेडिटर को डेबिट फिर क्रेडिट करके न्यू क्रेडिटर कुछ ऐसे, तो ये वाला पॉइंट सिर्फ शेयर्स के ऊपर एप्लीकेबल होता है, बाकी किसी शेयर्स या डिबेंचर पे बाकी अदर लाइबिलिटी को जितना फायदा हुआ सिर्फ उसी से एंट्री कर, ठीक है। जैसे यहां पे क्या करा था सर, यहां पे भी फायदा था तो सीधा फायदा करते हैं ना न्यू पुरानी, क्योंकि यहां पे ना शेयर्स का फेस वैल्यू चेंज हो रहा है इसलिए करना पड़ रहा है। तो शेयर्स वाले में आपको पूरा लेना पड़ेगा, बाकी के अंदर तो ये दिखाना पड़ेगा। चलेगा। अब रही बात, यहां कुछ बच्चे बोल सकते हैं क्या क्रेडिटर का पेमेंट नहीं करेंगे। नॉर्मली क्रेडिट इंटरेस्ट को पेमेंट करते हैं, डिविडेंड को पेमेंट करते हैं और बाकी किसी को पेमेंट नहीं करते। अगर हम सभी का ही पेमेंट करने लग गए तो कंपनी तो ठीक ठाक कंडीशन में है भाई, तो हम मान के चल रहे हैं कि पेमेंट नहीं करेंगे, ठीक है। अगली लाइन में क्या कहता है सर, ऑल एसेट्स वैल्यूड, कहता है बिल्डिंग हो गया दो पचास का। सर बिल्डिंग कितने का था? दो पंद्रह, अब कितने का हो गया, बढ़ गया। बिल्डिंग अकाउंट डेबिट, मैं लिखता जा रहा हूं। बिल्डिंग के बाद देखते हैं प्लांट दो पच्चीस, पहले कितने का था? दो पचपन, यानी इसमें लॉस हो गया, इसको अलग से एंट्री करेंगे। फर्नीचर पचपन, पहले कितने का था फर्नीचर, ये भी लॉस हो गया अगली एंट्री में। स्टॉक अस्सी, पहले कितने का था, ये भी लॉस। डेटर सत्तर, पहले कितने का था डेटर पिछहत्तर, ये भी लॉस। कहता है all writing off other fictitious assets. Sir fictitious assets क्या है, जो लिस्ट लिखवाई थी। Plant to be written off so far as possible, कहता है कि प्लांट को, plant sorry patent to be written off as far as possible. आपको पेटेंट भी दे रखा है सवाल में, दे रखा है पेटेंट, कहता है इसको भी रिटर्न ऑफ करना है लेकिन जितनी जरूरत पड़े उतनी ही करना।
अब जितनी जरूरत कितना वो लास्ट में देख लेंगे। Capital reserve is to be continue in the balance sheet, और जो कैपिटल रिजर्व हमारे पास पड़ा हुआ है ये as it is balance sheet के अंदर जाएगा नए वाले में। Draft journal entry affect the above scheme and prepare the post reconstruction balance sheet, prepare new format as per new format, नए फॉर्मेट के हिसाब से बैलेंस शीट बनाना है। यहां तक समझ में आ रही बात अब? यानी सर अब मुझे बिल्डिंग वाली एक एंट्री कर देनी है, बिल्डिंग टू रिकंस्ट्रक्शन। सर कितने रुपए का फायदा पहुंचा यहां? मैं बीइंग नहीं लिख रहा इसका, चलेगा ना? कितने का फायदा? पैंतीस, थर्टी फाइव। अगले पेज पे चल लेते हैं, लॉसेस की एंट्री कर लेते हैं। किस किस का? रिकंस्ट्रक्शन डेबिट, क्या क्या के पे था? प्लांट, फर्नीचर, स्टॉक, डेटर, इसकी इकट्ठी कंबाइन एंट्री कर सकते हैं। और इसके बाद एक और था आ, पेटेंट का, तो अभी पता ही नहीं है ना कितना करना है। बाकी प्रॉफिट एंड लॉस और discount, profit and loss, discount. अब चलिए प्लांट बताइए कितने का डिफरेंस आया। आप देखिए आपके टेन ईयर का ही क्वेश्चन नंबर एक है, अभी नए वाला टेन ईयर मार्केट में नहीं आया, जो आएगा उसी का मैं दिखा रहा हूं आपको। तो कहां गया भाई? पहले बिल्डिंग की बात कर ली, प्लांट कितने का कम हो रहा है? प्लांट कितने का? Furniture, stock, debtor, plant and machinery, नहीं पी एंड एल चार अस्सी और बीस और बीस। चलिए सर अब इन सबको जोड़ के इकट्ठा लिख देंगे यहां पे। आप जोड़ दीजिए इसको, क्या बनता है? एक लाख, चार लाख तो अकेला यही है, नहीं चार लाख है, पांच लाख, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब एक पेटेंट वाला पॉइंट रह रहा है। पेटेंट का कहना क्या था, एक चलो एक बनाना पड़ेगा अकाउंट। सर कौन सा अकाउंट बनाए, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट। यहां से पता चलेगा पेटेंट के साथ क्या करना है। ऑल्दो बिना अकाउंट बना के भी हो जाएगा, लेकिन मैं अकाउंट बना ही देता हूं। Reconstruction account, particular amount. Sir सबसे पहले फायदे नुकसान की बात। नुकसान में क्या आ जाएगा, to plant, to furniture, to stock, to debtor, to profit and loss, to discount. Sir ये आ जाएगा तीस, पांच, दस, पांच, चार अस्सी, बीस साल। फायदे में क्या था, by preference share capital, by equity share पे भी कमाया, बाय इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर पे भी कमाया, बाय बिल्डिंग पे भी कमाया था, और किसी पे कमाया क्या? ये देखिए सारे जहां जहां रिकंस्ट्रक्शन क्रेडिट में फायदा है, यहां ढाई लाख, दो अस्सी, और बाकी आप बताइएगा ढाई लाख, दो अस्सी, पंद्रह हजार और पैंतीस हजार। और कुछ था नहीं था? देख बिल्डिंग हो गया, क्रेडिटर रह गया छियालीस पांच सौ, creditor by creditor. Sir total करते हैं, अब दोनों साइड टोटल मैच नहीं होगा ना, हम करते हैं डेबिट ढाई लाख, दो अस्सी, पंद्रह हजार, पैंतीस और sir six two six five double zero, six two six five double zero. Patent पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार, तीस, छिहत्तर पांच सौ डिफरेंस आ रहा है। अब पढ़ लेते हैं लाइन क्या कहता है। कहता है patent to be written off as far as possible. अगर आपको लगता है रिटर्न ऑफ करना है तो कर दीजिए। इसका कहने का मतलब था अगर हमारा ये वाला साइड अगर ज्यादा हो रहा होता ना तो पेटेंट रिटर्न ऑफ नहीं करते। रिटर्न ऑफ का मतलब आप पेटेंट को कम करोगे, कम करोगे तो इधर आएगा। तो अगर इस साइड मान लेते हैं कि इधर डिफरेंस जो बच रहा होता है, जैसे अभी छिहत्तर पांच सौ बच रहा है, और मान लो पेटेंट होता अस्सी हजार का, पेटेंट कितने का होता, तो हम अस्सी कम नहीं कर सकते थे, सिर्फ छिहत्तर पांच सौ कम करते और बाकी पेटेंट बच जाता। समझ रहे हो? अब यहां पे पेटेंट हमारा इतने का नहीं है, पेटेंट कितने का है, पेटेंट कितने का है, पैंतालीस हजार। तो सर ये पैंतालीस और जो बाकी बच गए वो चला जाएगा to capital reserve, that is इकतीस। अब ये दो जर्नल एंट्री और भी करनी होंगी आपको, पेटेंट reconstruction टू पेटेंट। अगले पॉइंट की बात करते हैं, reconstruction to capital reserve. Sir profit and loss और डिस्काउंट यहां क्यों आया? क्योंकि उसे राइट ऑफ करना था, उसे एसेट साइड से जीरो करना था, इसलिए हमने यहां लिया। पेटेंट वाला पॉइंट फिर से बता दें। पेटेंट वाले का मतलब बड़ा सीधा सा बात है कि पेटेंट को कहा गया कि राइट ऑफ करना भी और नहीं करना। राइट ऑफ का मतलब आपको डेबिट साइड में दिखाना है। तो आप पहले ये अकाउंट बना के सवाल में कह रहा था, अगर सवाल में ये शब्द नहीं होता तो मैं डायरेक्ट राइट ऑफ ही कर देता। तो हमने क्या करा, देखा यहां कितने की कमी हो रही है, तो उस हिसाब से पैंतालीस हजार पीछे क्वेश्चन में देखोगे तो दे रखा था पेटेंट, तो मैंने ये पूरा पैंतालीस ही लिख दिया। देखो पेटेंट पैंतालीस का ही है ना, ये देखो इसके बाद बैलेंस शीट बनाएंगे, बताइए किसी को दिक्कत, एक बार दिखाने, यहां तक किसी को प्रॉब्लम, यहां तक किसी बच्चे को डाउट? सर गुडविल वाला पॉइंट, गुडविल था नहीं, अगर गुडविल होता है ना तो गुडविल को हम राइट ऑफ कर देते हैं। वैसे सवाल बोलेगा आप, जिसका भी डाउट है कमेंट में लिखिए। सर क्रेडिट रिपीट कर दो। देखिए मैं बड़ा सिंपल शब्द में समझाता हूं, अभी तो और भी क्वेश्चन आएंगे, एक में इतने सारे डाउट आ जाएंगे आपके। क्वेश्चन में कह रहा था पेटेंट को रिटर्न ऑफ करिए, लेकिन जितना पॉसिबल होता है। तो जब मैंने मान लेते हैं कि पेटेंट है नहीं यहां, मैं सपोज करो मान लेता हूं पेटेंट नहीं है, और अगर पेटेंट नहीं है तो कुछ ना कुछ बैलेंसिंग फिगर निकलेगा, और मैंने चेक किया तो इस साइड बैलेंसिंग फिगर निकल रहा था 76,500 का, और मैंने पेटेंट को जाके चेक किया तो वो 45 था। तो यानी हम पेटेंट पूरा लिख दें इधर तब भी बैलेंस बचेगा। अगर ऐसा होता है पेटेंट लिखने के बाद इधर बैलेंस नहीं बच रहा है, मान लो आपका पेटेंट होता 80,000, तो अगर मैं यहां पे 80,000 लिख दूं तो, तो बैलेंस इधर आ जाएगा। तो बोला ऐसा मत कर, मतलब उतना ही पेटेंट को इस्तेमाल यहां पे करो जितने की जरूरत हो। तो यहां पे देखा जाए तो पूरी जरूरत पड़ रही थी पेटेंट को राइट ऑफ करने की, तो इसलिए मैंने पूरे 45,000 कर दिए। बाकी इस पैटर्न पे अभी और सवाल आएंगे, अभी तो फर्स्ट सवाल ही कर रहे हैं, अभी तो इसका बैलेंस शीट भी बनाना है। तो अगर मैं बात करूं ना सवाल में, तो जनरल एंट्री में आप भी देख रहे हो कोई मुश्किल नहीं हो। और इनफैक्ट एक क्लास हमने बेसिक करा, उसके बाद सीधा एग्जाम में 15 नंबर का ऐसा क्वेश्चन आया हुआ था, और जिसमें आप देख रहे हो कि समझने की, आप 12वीं क्लास याद करो, आपको 8 नंबर के क्वेश्चन करने के लिए पहले 50-80 क्वेश्चन करने पड़ते थे। उससे पहले जो एडजस्टेड कैपिटल तक पहुंचने के लिए पहले 70-80 क्वेश्चन करने पड़ते थे, आपको टॉपिक सीखने पड़ते थे। लेकिन इसमें मजे की बात है, एक क्लास के अंदर बस कॉन्सेप्ट समझा और सीधा एग्जाम वाला क्वेश्चन कर पाएंगे, समझ रहे हो। लेकिन हाँ लेंदी है, क्योंकि इसके बाद अब क्या बनना है हमारा बैलेंस शीट, वो भी नए फॉर्मेट से। सर क्वेश्चन जीआर मोंगा में कहा है? जीआर मोंगा में नहीं, ये पास ईयर के क्वेश्चन उठा रहा हूं मैं सीधा अभी। चलिए सर बैलेंस शीट बनाएं। अब मैं एक इंस्ट्रक्शन देना चाहूंगा बच्चों को, जिन बच्चों ने बैलेंस शीट मैं बैलेंस शीट यहाँ बना रहा हूँ, हो सकता है बहुत सारे बच्चों को यह बैलेंस शीट समझ में ना आए, तो बैलेंस शीट का फॉर्मेट वही होगा जो अभी अभी ट्वेल्थ क्लास में आपने सीखा था कंपनीज एक्ट के हिसाब से। तो जिन बच्चों को यह समझ में नहीं आता उन बच्चों के लिए मैं अलग से एक रिकॉर्ड कर दूँगा कि जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको बैलेंस शीट के बारे में पता चल जाए कि how to prepare balance sheet only, क्या आइटम आएगा, पी एंड एल में क्या आएगा, बैलेंस शीट में क्या आएगा, और एक सवाल भी दे दूँगा जिससे आपको फ्रिक्वेंटली पता चल जाएगा हाँ इस टाइप का है। अभी फिलहाल के लिए मैं बना रहा हूँ, तो जिसको ना भी समझ में आए तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, सर ये तो नहीं पता था हमें। तो बैलेंस शीट में बेसिकली इधर आता है नोट, और इधर आता है अमाउंट, और इधर आता है हमारा पर्टिकुलर, और इधर आता है बैलेंस शीट, और यहाँ फर्स्ट पॉइंट लिखा जाता है इक्विटी, इक्विटी एंड लाइबिलिटी। मैंने बहुत डिटेल में कराया हुआ है ये, तो मैं उसकी अलग से क्लासेस बता दूँगा आपको, वीडियोस दे दूँगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन बस कंसंट्रेशन करके देखना होगा। ए पार्ट आता है share capital, sorry share holder fund. पहले आएगा हमारा शेयर, आपने ट्वेल्थ क्लास में बस हेडिंग सब हेडिंग करा था। A part share capital, B part reserve and surplus, मुझे तो याद है इसलिए मैं फटाफट लिख देता हूँ। दूसरा non current liability, third current liability. Current liability के अंदर पॉइंट्स आ जाता है। नंबर वन, वैसे तो बहुत सारे पॉइंट आते हैं लेकिन मैं सवाल को मद्देनजर रखते हुए सिर्फ आएगा सन्ड्री क्रेडिटर और कुछ नहीं है, तो ट्रेड पेबल लिख दिया जाए। नंबर टोटल, इसके बाद यहाँ आ जाएगा सर एसेट्स, यहाँ आ जाएगा एसेट। एसेट्स के अंदर हमारा ए पार्ट आएगा, first part non current assets, इसके बाद ए पार्ट फिक्स एसेट्स, और इसके अंदर आ जाएगा PPE, property plant and equipment, ये तो अभी करा था आपने और कुछ है नहीं इसके अंदर। दूसरा पार्ट आ जाएगा करंट एसेट, जो चीजें बैलेंस शीट का यूज होने वाला है सिर्फ उसी को ध्यान में रख के मैं कर रहा हूं, बाकी चीजें मैं नहीं लिख रहा यहाँ पे। एक क्लास मैं आपको दूंगा तब लिखूंगा मैं। इसके अंदर फर्स्ट ए पार्ट आ जाएगा हमारा, क्या क्या आएगा, इन्वेंट्री है क्या, बिल्कुल है इन्वेंट्री। बी पार्ट आ जाएगा trade receivable, C part cash and cash equivalent. Sir इधर नोट बनाना होगा, जिस जिसके अंदर एसेट्स में एडजस्टमेंट था सबका नोट बनेगा। नंबर वन शेयर कैपिटल, सबसे पहले लिखेंगे इक्विटी शेयर कैपिटल। तो सर इक्विटी शेयर कैपिटल सवाल में देखो तो पहले कितने का था सर, पहले चार लाख का, माइनस रिकंस्ट्रक्शन, कितने का रिकंस्ट्रक्शन हो गया था सर, दो अस्सी। इसके बाद प्रेफरेंस शेयर कैपिटल सर पांच लाख का था, माइनस रिकंस्ट्रक्शन, कितने का रिकंस्ट्रक्शन हुआ था, दो पचास। ये बच गया हमारा एक लाख, कितने बचे, और ये बच गया हमारा लो जी लो, ये डन, शेयर कैपिटल का यही पार्ट है। तो तीन लाख सत्तर हजार, और यही तीन लाख सत्तर हजार यहां पे आ जाएगा note number one. Note number two reserve and surplus, note number two reserve and surplus. Sir reserve and surplus में आप देखो ना तो पहले से हमारे पास कैपिटल रिजर्व था, एक नया कैपिटल रिजर्व और आया है। तो कैपिटल रिजर्व पहले से कितने का था कैपिटल रिजर्व, पहले से हमारा कैपिटल रिजर्व था पच्चीस, अरे और नया नया क्या आया, प्लस न्यू। आप इसको थोड़ा फेयर करके चलेंगे, फेयर इन द सेंस मैंने लाइन नहीं खींचा, हालांकि एक लाइन और खींच सकते हैं, फिर टोटलिंग करके दिखा देंगे। टेन ईयर में प्रॉपर किया हुआ है, वैसे कर सकते हैं। कितने हो गए टोटल ये? छप्पन हजार पांच सौ। Sir note number two, note number two के बाद नोट नंबर थ्री की कोई जरूरत ही नहीं है, नोट नंबर थ्री की कोई जरूरत नहीं है। आप देखिए नोट नंबर थ्री में अकेला डिबेंचर था और अकेला ही रह गया। सर नोट नंबर थ्री में अकेला डिबेंचर दो लाख का और अकेला ही रह गया, कहां गया? नॉन करंट लाइबिलिटी में। इसके अंदर ए पार्ट आ जाएगा long term, long term borrowing debenture कितने का था बताओ? दो lakh. Current liability trade payable आप दिखाना चाहते हो तो यहीं दिखा सकते हो। सर ट्रेड पेबल जो है ना हमारा छियालीस पांच सौ से कम हो गया, था कितने का बताओ, था कितने का? एक पचपन माइनस छियालीस पांच सौ, तो बचा कितने का? माइनस कर दो। फिर कैलकुलेटर नहीं लाया आज भाई। बाकी जितने बच्चे हैं कैलकुलेटर लेके नहीं आए, अगली क्लास में लेके आएंगे। समझ में आया? एसेट्स पे आ जाओ। पीपीई नोट नंबर तीन, पीपीई सर बिल्डिंग है, सर फर्नीचर है, सर प्लांट है, बस यही है फिक्स एसेट्स। बिल्डिंग था कितने का? कितने का था? दो पंद्रह का था।
और बचा कितने का, माइनस कितने का हुआ, प्लस हुआ, तो दो पचास। ऐसे कर सकते हो। फर्नीचर सात, सात लाख, अच्छा सिक्सटी थाउजेंड बचा, और क्या हुआ, घट गया था। प्लांट कितने का और कितने घट गए, दो लाख। भाई साहब ये है पीपीई पांच तीस और पांच तीस, इसको क्या बोलते हैं, after reconstruction balance sheet, post reconstruction balance sheet, दोनों में से कुछ भी बोला जा सकता है। सर इन्वेंट्री, इन्वेंट्री यहीं कर देते हैं। इन्वेंट्री था कितने का, क्या तो है ही नहीं, जीरो हो गया ना, तो कहां लिखेंगे। कुछ चीजें पेटेंट जिसको जीरो कर दिया यहां लिखने की जरूरत नहीं है, मैं आगे धीरे धीरे इंप्रूव करूंगा बैलेंस शीट के अंदर, जैसे जैसे अभी सिंपल सिंपल तरीके से कर रहे हैं। स्टॉक कितने का था, दस हजार का घट गया। ट्रेड रिसीवेबल सत्तर हो गया, डायरेक्ट लिख रहा हूं, ठीक है ना, पिछहत्तर से सत्तर हो गया। अब यहां कैश के अंदर कितना बैलेंस था, कैश का बैलेंस आप चेक करो, कैश का बैलेंस पच्चीस सौ, ओ माय गॉड, जिसमें से पंद्रह हजार कैसे पेड कर दिया, पंद्रह हजार हमने पेड करा है ना, तो हो तो सकता नहीं, अब लोन लेना पड़ेगा हमें। यानी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में जब ऐसी समस्या आ जाए तो पच्चीस सौ माइनस पंद्रह हजार, तो भाई साहब कैश में तो जीरो, और ये पहुंच जाएगा शॉर्ट टर्म बोरोइंग में, शॉर्ट टर्म बोरोइंग में अभी लेके आते हैं। बैंक ओवरड्राफ्ट याद है ना, हो जाता है जब ज्यादा पैसे ले लेते हैं, तो फर्स्ट पार्ट आ जाएगा शॉर्ट टर्म बोरोइंग, बहुत सिंपल लिख रहा हूं, कितने माइनस करके जो भी आएगा यहां आ जाएगा। क्या पच्चीस सौ है बैंक बैलेंस, दो दो बैलेंस है, ये लोग टेन ईयर लेके बैठे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं। बैंक में बारह पाँच सौ कैश में, टेंशन खत्म। पंद्रह पूरे हो गए, फालतू में टेंशन ले रहे थे। लो जी, यहां कुछ नहीं होगा। अब टोटल करो दोनों साइड मैच, तीन सत्तर, छप्पन पाँच सौ, दो लाख, सात पैंतीस। अब भाई साहब सात पैंतीस ये भी होना चाहिए, सात पैंतीस तो हो ही नहीं रहा। छह अस्सी, कुछ और रह गया, एक्रूड इंटरेस्ट रह गया। सर इसके अंदर आपने बैंक हो गया, कैश हो गया, ये हट गया, स्टॉक इन हैंड हो गया, डेटर हो गया, बिल्डिंग हो गया, प्लांट हो गया, ये सारा सही बताया आपने। गुडविल कहाँ है? अच्छा ऊपर है, हाँ गुडविल रह गया ना पचपन, इसमें पचपन जोड़ देंगे तो आ जाएगा। पेटेंट नहीं, गुडविल रह गया। तो यहां पे डाल देते हैं इनटेंजिबल एसेट्स पचपन हजार ना, सात पैंतीस, ठीक है। मैंने बहुत बेकार बैलेंस शीट बनाया है, प्रेजेंटेशन पे इतना ज्यादा मैं लेंदी में नहीं गया। गुनगुन, अच्छा ये मैंने प्रेजेंटेशन इतना इलेबरेट नहीं किया क्योंकि अगर इलेबरेट करूंगा तो बच्चे बोलेंगे पता नहीं क्या क्या आ रहा है। जिनको बैलेंस शीट नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, अलग से मैं फाइनल अकाउंट के कुछ वीडियोस मैंने बनाई है जिसके अंदर बैलेंस शीट पूरा कराया हुआ है, वो वीडियोस मैं आपको शेयर करूंगा और वो देख के अगली क्लास में बैठोगे तो लगेगा ये बच्चों वाला खेल है। मेजर आज की क्लास अगर मैं अभी तक की क्लास के अंदर बोलूं तो बच्चों को क्या समझ में आना चाहिए, जिसको बैलेंस शीट समझ में नहीं आया कोई दिक्कत नहीं, जिसको ये एंट्री समझ में नहीं आए बहुत समस्या है। यानी एंट्री समझ में आना जरूरी है और रिकंस्ट्रक्शन समझ में आना जरूरी है। बैलेंस शीट इसलिए मैंने बहुत रफली जल्दी जल्दी कर दिया इधर माइनस प्लस करके, इसके लिए अलग से क्लास डालूंगा जो आपको देख के अगली क्लास में आनी होगी।
बच्चे कह रहे हैं गुडविल रिटर्न ऑफ कर दो, तो गुडविल मैंने लिखा था क्या पीछे गुडविल? गुडविल के लिए बोलता है स्पेशली, इसे हटा देते हैं यहां से। गुडविल के लिए ना बोलेगा स्पेशली, पेटेंट और गुडविल के लिए बोलेगा वो, या इफ गिवन गुडविल के लिए बोलेगा। मैंने शायद लास्ट क्लास में बोल दिया था कि गुडविल रिटर्न ऑफ होगा, बाकी तो हो जाएंगे, बाकी गुडविल और पेटेंट के लिए स्पेशली बोलेगा वो। वो डिसोल्यूशन के अंदर होता है, मेरे दिमाग में डिसोल्यूशन रह गया था। वैसे मैक्सिमम चांस तक बोल देता है कि रिटर्न ऑफ कर दो। गुडविल को return off sir intangible assets के बिना बोले नहीं करने, सिर्फ गुडविल और पेटेंट की पायल। गुडविल और पेटेंट शायद मैंने लास्ट क्लास में लिख दिया था राइट ऑफ करना है, लेकिन उसमें गिवन होगा तो करना होता है, और उसे राइट ऑफ शब्द के अंदर होता है, इसलिए मैंने डाल दिया था वहां पे। बाकी और अदर जो दिखाए थे लिस्ट में वो होगा, वो आपको मिल जाएगा अपडेट होके। चलिए सर एक और क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट बिल्कुल वही रहने वाला है कि फायदा है तो रिकंस्ट्रक्शन को क्रेडिट करिए, नुकसान है तो रिकंस्ट्रक्शन को डेबिट करिए। अब आपको सोचना है कि किस ट्रांजैक्शन की वजह से फायदा और नुकसान है। एक और सवाल एग्जाम में आया हुआ सवाल है ये भी। हमें इस चैप्टर के अंदर अगर देखा जाए ना तो समझना क्या है इनके लैंग्वेज। मैं क्वेश्चन इसलिए करवा रहा हूं सिर्फ आपके इसके लैंग्वेज को समझा सकूं, और कोई दूसरा रीजन बचता नहीं क्वेश्चन करने का। अगर आपको लैंग्वेज समझ में आ रहा है तो आप भी सेल्फ कर सकते हो। तो सर क्वेश्चन में क्या कहता है, हमारे पास कुछ पॉइंट्स गिवन है पहले से, एसेट्स और लाइबिलिटी। कहता है ड्यू टू हैवी लॉस, बहुत लॉस के कारण the following scheme reconstruction agreed, मतलब बहुत भारी नुकसान चल रहा था काफी समय से और हमने अब डिसाइड किया कि हम क्या कर लेंगे, reconstruction start. कहता है टू मेक एग्जिस्टिंग, एग्जिस्टिंग का मतलब जो पहले से है, existing equity share to fully paid then reduce to 20 each. कहने का मतलब है जो सर पहले से ही आपके पास इक्विटी शेयर है ना, उसको पहले फुल्ली पेड अप बनाइए। तो देखिए सौ रुपए का था और साठ रुपए पेड अप था, तो आप ध्यान दीजिएगा दस हजार पे चालीस रुपए और मांगना है। तो पहली एंट्री क्या करने वाले हैं हम, share final call, share final call account debit to equity share capital. Amount क्या आएगा अब सर? सर दस हजार शेयर है और फाइनल कॉल के लिए चालीस और मंगवा लेना चाहिए, दैट इज चार लाख। इसके बाद क्या होगा सर, बैंक में पैसे आ जाएंगे। बीइंग पे फोकस नहीं कर रहा मैं, आपको पता है फाइनल कॉल की क्या करना चाहिए, सिंपल है, being final call amount due, bank में पेमेंट आ जाना है, bank to share final call चार लाख, चार लाख। नाउ अब क्वेश्चन ने बोला कि इसको रिड्यूस कर दो, कहां तक कर दो रिड्यूस, बीस रुपए तक। रिड्यूस टू शब्द है, लास्ट क्लास में बताया था टू का मतलब अब बीस का हो गया। तो हम इसकी एंट्री कैसे करेंगे, पहले ओल्ड वाले इक्विटी शेयर को डेबिट कर देंगे, old equity share capital account debit. कौन बच्चा बताएगा ओल्ड इक्विटी शेयर कितना है, नंबर नहीं अमाउंट बताना। ओल्ड इक्विटी शेयर कितना है बताइए जल्दी जल्दी कमेंट में, जल्दी बताइए। बच्चे कह रहे हैं दो लाख, छह lakh. Sir old equity share balance sheet में छह लाख है, लेकिन याद करिए चार और भी मंगवा लिए तो टोटल कितने हो गए। तो आपको पुराने इक्विटी शेयर को डेबिट करना पड़ेगा दस लाख से, और आपने न्यू इक्विटी शेयर प्रॉमिस किया कि मैं आपको नए वाला इक्विटी शेयर दूंगा साहब, तो नए वाला जो बता रहे थे ना बच्चे दो लाख, वो सही होगा, नए वाला बीस रुपए के हिसाब से, तो नए वाला दो लाख होना है। और फायदा ही फायदा, कितना फायदा, आठ लाख रुपए का फायदा तो चला गया रिकंस्ट्रक्शन में। पहली क्लास में बीइंग वगैरह लिखवाया था मैंने इसका कि equity share capital reduce to, वही लिखना है आपको, ठीक है।
चलिए सर एक एडजस्टमेंट डन। दूसरा, to discharge claim of debenture holder by issue 6015% debenture. जब आ जाए ना शब्द डिबेंचर होल्डर तो थोड़ा अलर्ट हो जाना, वहां पे इंटरेस्ट के साथ उसका मतलब होता है। अगर मैं बोलूं डिबेंचर वालों के पैसे रिटर्न करिए तो सिर्फ डिबेंचर का पैसा, डिबेंचर होल्डर में इंटरेस्ट भी होता है, तो क्या यहां इंटरेस्ट है या नहीं है चेक कर लेते हैं। तो यस सर और यस सर, यानी इनका अगर मैं ड्यू बताऊं तो 8 लाख ये प्लस 80,000, यानी इसको देना था 8,80,000 रुपए देना, इसको डिस्चार्ज करा और मैंने बोला ले भाई तू 6,100 रुपए वाला एक फ्रेश 15% वाला डिबेंचर दे रहे हैं। पहले तेरे को कितना मिलता था 10, अब परसेंटेज बदल देंगे। तो यानी सबसे पहले तो मैं ओल्ड वाला डिबेंचर कर दूं डेबिट, 10% डिबेंचर खत्म करो उसको, कितना है ओल्ड वाला, इंटरेस्ट को भी खत्म करो, कितने हैं नए डिबेंचर दो भाई साहब इसको, कितने परसेंट वाला, 15% वाला डिबेंचर कितने दोगे सर, आपको कैसे पता चला, कह रखा है ये तो, समझ में आया। और टू फायदा ही फायदा, कितना, 880 के बजाय 6 लाख दे दिए, 280, तो कहां चला जाएगा रिकंस्ट्रक्शन में 2 लाख लीजिए सर, हो गया। ठीक है। थर्ड कहता है पे 3 लाख रुपए, पे कहता है 3 लाख रुपए to mister Yadav one of the creditor. इसका मतलब सर ये क्रेडिटर तो ढेर सारा है, इसमें से वन ऑफ द क्रेडिटर कह रहा है, मतलब इसमें से कोई एक क्रेडिटर रहा होगा। One of the creditor in full satisfaction his account, उसके अकाउंट को फुल सेटिस्फेक्शन मतलब पूरा देते हुए अलॉट 15,000 equity share of 20 rupees each at par discharge the remaining creditor. कहता है भैया जो भी क्रेडिटर था ना, हमने इसका निपटारा देखो कैसे किया, यहां देखिएगा, इसको समझाने के लिए थोड़ा सा हम स्पेस बना लेते हैं। क्वेश्चन के तो स्पेस को सेम ही रखते हैं विजुअलिटी के लिए, है ना, यहां बनाते हैं। कहने का मतलब भैया क्रेडिटर कितना था, देखो इंक्लूडिंग मिस्टर यादव 850, तो सर 11,50,000 का क्रेडिटर है, जिसमें से यादव भाई साहब, यादव वाई यादव भाई साहब का कितना है? आठ पचास। तो बाकी बचे हुए का कितना होगा? तीन लाख दूसरा कोई होगा। बोला कि तीन लाख रुपए पे कर दो, पैसा दे दो तीन लाख रुपए। किसको? भैया इसको तीन लाख दे दिया, यहाँ फ़ायदा ही फ़ायदा। कितने का? समझे? और जो बच गए बच गए कौन बच गए? बच गया कौन? रिमेनिंग। इसके बारे में क्या कह रहा है? इसके बारे में कह रहा है जो बच गए उसको अलॉट कर दो, मतलब अलॉट का मतलब दे दो। पंद्रह हज़ार फ्रेश इक्विटी बीस रुपए वाला एट पार। ओके, तो इसका मतलब पंद्रह हज़ार इंटू में बीस, तो देखा जाए तो तीन लाख रुपए दे रहे हैं, तो इसमें कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। तीन थे बचे हुए, उसको मैंने कितना दिया? तीन दिया। एंट्री देखिए, क्रेडिटर हटा देते हैं, क्रेडिटर अकाउंट डेबिट कितने से? ग्यारह लाख पचास हज़ार। बैंक से पैसा दे दो, कितना देने वाले हो? तीन लाख। इक्विटी शेयर कैपिटल दे दो, कितना देने वाले हो? बाकी फ़ायदा हो गया जो चला जाएगा रिकंस्ट्रक्शन में। कितने? पाँच लाख पचास हज़ार। किसी बच्चे को डाउट? बीइंग क्या होगा सर? बीइंग वही होगा आपका क्रेडिटर पेड या क्रेडिटर डिस्चार्ज। दो अस्सी। गुनगुन ने सही जवाब दिया सर, दो अस्सी। किसका दो अस्सी दिया मुझे? अभी तक तो दो अस्सी है ही नहीं। अच्छा अभी वहाँ पे आप बताइए फटाफट, किसी का कोई डाउट इसमें? ये समझ में आ रहा है? तो आप देखोगे तो अगर आपको लैंग्वेज समझ में आ गई तो तो एंट्री करने में कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर एंट्री समझ में आ गई, क्योंकि सवाल में घुमाया इसने, बोला भैया क्रेडिटर हमारा कितने का है? देखिए सवाल में, आप सवाल को पढ़िए पहले। सवाल में कहता है हमारे पास क्रेडिटर कितने का है? ग्यारह पचास का। सर कैसे पता चला? ये देखो, और यहीं पे ब्रैकेट में कह देता था इसमें आठ पचास इंक्लूडेड है, है ना, आठ पचास इंक्लूडेड है। तो भैया आठ पचास यादव का अलग कर दिया और बाकी देखा किसी दूसरे का कितना होगा, तो बोला इसको तो तीन लाख ही दो तुम। Creditor in full settlement. Full settlement का मतलब भैया तेरे को तीन देंगे, बाकी कुछ हिसाब किताब लेना देना बराबर हो जाएगा। इसका मतलब बाकी पांच पचास इसको देना ही नहीं है तो फायदा है। बाकी जो बच गया उसको तीन लाख के इक्विटी शेयर कह दिए इसने कि अलॉट कर दो, तो ये दे दिया। जनरल एंट्री क्रेडिटर खत्म, बैंक से तीन लाख रुपए यादव जी को दे दिया, इसके बाद इक्विटी शेयर तीन लाख के बाकी वाले को दे दिया और फायदा पहुँच गया हमारा रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट के। कोई दिक्कत? क्लियर?
अगली लाइन को पढ़ते हैं। Sir the amount of available use to writing off negative balance, surplus, preliminary expense, goodwill account completely and the reduce the other fixed assets by 5 lakh. बोला गया भैया एक काम करना है, यहाँ पे जो आपके नेगेटिव बैलेंस है उसको राइट ऑफ करो, गुडविल को जीरो करो, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को जीरो करो और सरप्लस को जीरो करो। जो ये नेगेटिव वाला है कहाँ गया, ये रहा, इसको खत्म करो और एसेट्स को रिड्यूस कर दो 5 लाख से। सर एसेट्स था कितने का, 6-10 का, और उसको कह रहा है 5 लाख रुपए से कम कर दो। तो ये सारा लॉस वाला एंट्री हो गया एक तरीके से। लास्ट में कहता है पास जर्नल एंट्री जो कर रहे हैं, प्रिपेयर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट सीखा हुआ ही है, बैंक अकाउंट भी बनाना है, post reconstruction and balance sheet भी बनाना है। समझ में आई बात आपको? तो एक अगली एंट्री हम ये सारा राइट ऑफ करते हैं अगले पेज पे। तो क्या क्या राइट ऑफ करना है, तो यहां पे क्या होगा, reconstruction, reconstruction account debit to goodwill, to preliminary expense, to profit and loss account, to बताओ बिल्डिंग, बिल्डिंग। चलिए सर बिल्डिंग को 5 लाख से कह दिया मैं 5 लाख। सर पी एंड एल कितने का था चेक करो, 10 लाख, तो माइनस का ही तो था, क्रेडिट तभी तो आया है। अरे आगे आ गया हम तो साहब। अब गुडविल कितने का, 90 का और प्रिलिमिनरी 20 का, तो 90 और 20 टोटल कर लो, 15 लाख 16 लाख 10 हजार। एक एंट्री और पास करना पड़ता है हमें, वो सबसे लास्ट में, कौन सी वाली, कैपिटल रिजर्व वाली। उसके लिए आप या तो माइनस प्लस करके देख लो या फिर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बना लो। सवाल में कह ही रखा है रिकंस्ट्रक्शन बनाने को, तो बना लेते हैं। सवाल में कह रखा है रिकंस्ट्रक्शन, सर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट। और ये सवाल ना पता एग्जाम में आधे घंटे से पहले हो जाता है, फटाफट हो जाता है ये सवाल। अभी देखो मेरे को सवाल आज करेंगे 2-3 सवाल फटाफट फटाफट।
चलिए सर इस साइड में क्या आएगा सर? बाय साइड में आएगा equity share capital, by side में आएगा क्रेडिटर, बाय साइड में आएगा डिबेंचर, बाय साइड में आएगा और क्या आना था, चलो टू साइड में आएगा बिल्डिंग, टू साइड में आएगा प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, टू साइड में आएगा गुडविल और टू साइड में आएगा बिल्डिंग तो लिख ही दिया, फिक्स एसेट्स क्या बिल्डिंग ही है, गुडविल प्रिलिमिनरी हो गया, एक दो तीन चार, यहाँ तो तीन ही है, क्या रह गया प्रॉफिट एंड लॉस सर पांच लाख नहीं पांच लाख, दस लाख और नब्बे हजार और बीस हजार। चलिए equity share capital, sir equity share capital का फायदा बहुत मोटा फायदा हो गया, क्रेडिटर का फायदा है पांच लाख पचास हजार, दो अस्सी, और भी कोई फायदा है? बस। चलिए टोटल किसका ज्यादा है? इस साइड का आठ पांच तेरह और दो सोलह बीस, और कई बार है ना दोनों साइड बराबर हो जाता है। टू कैपिटल रिजर्व बीस हजार, एक एंट्री और क्या करेंगे reconstruction टू कैपिटल रिजर्व बीस हजार। बैलेंस शीट बचा तो मैं बैलेंस शीट इसी में मॉडिफाई करने जा रहा हूं। मैंने आप चेक करोगे ना बैलेंस शीट, मैंने जो बच्चे लाइव क्लासेस ले रहे हैं उनके फोल्डर में डाल दिया अलग से बैलेंस शीट फॉर्मेट। पहले आप अगली क्लास में उसे नोट करोगे फिर आपको समझ में आएगा, या आप पहले पढ़ोगे तो जिसने पढ़ लिया उसको समझ में आ जाएगा। तो सर चेंजेस क्या करना है, अब जो इक्विटी है ना कितना हो जाएगा पता है, ये हो जाएगा हमारा डिबेंचर कितना हो जाएगा, इधर देखिए सर आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट क्या हो जाएगा sir, bank overdraft as it is रह जाएगा सर, क्रेडिटर कितना हो जाएगा, कुछ नहीं जीरो हो जाएगा ये भी सर, गुडविल क्या होगा सर, एसेट्स क्या हो जाएगा सर इन्वेंट्री चार लाख ही रहने वाला है, ट्रेड डेटर पाँच साठ ही रहेगा और ये हो जाएगा जीरो। समझ रहे हो बात? बस बैंक के बैलेंस के अंदर प्लस होगा। यहाँ बैंक दे नहीं रखा क्योंकि आपने चार लाख रुपए मंगाया था, तो ओवरड्राफ्ट यहाँ पे एक पॉइंट क्या आ जाएगा सर, बैंक आ जाएगा तीन पचास। कितने बच्चों को समझ में आया मैंने शॉर्टकट करा? और एक पेमेंट भी किया था, भूल गया ये तो, तीन एक को पेमेंट किया। मैं यहाँ बैंक का हिसाब किताब समझ, बैंक अकाउंट बनाते हैं आपके लिए, चलो बनाना ही है तो बनाते हैं आपके लिए। ये लीजिए बैंक अकाउंट। साहब बैंक अकाउंट देखिए आप, सबसे पहले बैंक में बैलेंस है नहीं, बैंक अकाउंट बनवा रहे हैं तो बैंक में बैलेंस नहीं है, ओवरड्राफ्ट तो है, तो बैलेंस बीडी यहां से शुरू होगा। ओवरड्राफ्ट पचास का था, इधर से पेड करते जाओ, सॉरी इधर से रिसीव करते जाओ, तो इक्विटी शेयर होल्डर से पैसे मिले थे चार लाख, इधर से पेड करते जाओ। क्रेडिटर को सर पेड किए थे, नहीं क्रेडिटर को किए थे, नहीं नहीं करें बिल्कुल, फिर क्रेडिटर को करें। कितने पेड किए हैं? तीन लाख बस, और किसी को दिए पैसे वैसे? चार लाख, चार लाख बाय बैलेंस सीडी कितने? पचास हजार, पचास ही बचे ना। अब ये पचास हजार सीडी बच रहा है तो कहां चला जाएगा? हमारे नए वाले बैलेंस शीट के अंदर। मैं दोबारा काट के बता दूं आपको, ये जो मैंने पचास लिखा है ये नहीं बचेगा, इसकी जगह पे कैश बैंक का बैलेंस कितना आ जाएगा?
यार ये ठीक है, अब क्लियर, ठीक है, मैच करो भाई, कर रहे हैं ना, एक लाख दस हजार प्लस चार लाख स्टॉक, स्टॉक पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, पांच सात डेटर पे कोई प्रभाव था, दस सत्तर और प्लस भैया ग्यारह बीस आना चाहिए, है ना। और इधर देख लेते हैं क्या है हमारा। अरे इक्विटी शेयर तो भूल ही गए ना, कौन से वाला, तीन लाख, तो इसमें तीन लाख जोड़ दो, तीन लाख जुड़ जाएगा, सबको जोड़ो ग्यारह बीस ही आएगा। ये मैंने इतना गंदा और इतना रफली करा है, आपको इसको नए वाले फॉर्मेट में करना है नोट के हिसाब से, समझ रहे हो ना, पूरा नीट एंड क्लीन। बस मैंने ओवरव्यू दे दिया कि ऐसे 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 करना होता है। तो एग्जाम में देखो बैलेंस शीट बनाने में, और मैं मानता हूँ टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन मुश्किल नहीं है, बस वहीं पे माइनस प्लस करके दिखाना होगा। अब कुछ बच्चे पूछ सकते हैं, मैं बताता जाता हूँ। सर इक्विटी हमारा था छह लाख, चार लाख आए दस हुआ, दस के बाद फिर कर दिया दो, तो बचे दो इक्विटी, और तीन मैंने नए इक्विटी इशू किए थे, कहाँ किए थे सर, ये रहे, तो टोटल पांच लाख इक्विटी हो गया, तीन और दो पांच। Sir profit and loss zero हो गया, डिबेंचर को मैंने खत्म ही कर दिया, जीरो कर दिया, नहीं डिबेंचर को छह लाख कर दिया नए वाला देके, इंटरेस्ट खत्म हो गया था, बैंक ओवरड्राफ्ट का बैंक अकाउंट के थ्रू हमने यहां से खत्म कर दिया, जीरो हो गया। क्रेडिटर भी हमारा क्या हो चुका है, खत्म ही हो चुका है, इक्विटी शेयर वगैरह दे दिया हमने, गुडविल जीरो बोल दिया, अदर एसेट्स पांच लाख रुपए से हमारा कम हो गया तो एक दस का बच गया, इन्वेंट्री के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं, ट्रेड के साथ प्रीलिमिनरी एक्सपेंस जीरो हो गया, और कैश का बैलेंस पचास हजार, इसको जोड़ दिया तो हमारा ये आ गया। अब देख लीजिए आपका कोई डाउट है तो।
सर पुराना क्वेश्चन रिपीट कर दो, पूरा क्वेश्चन ही रिपीट किया भाई। चलो दो मिनट लेते हैं, पूरा क्वेश्चन बच्चे का डिमांड है पूरा क्वेश्चन रिपीट करने के लिए। मिटा, मिटा दे क्या इसको, वीडियो तो बनी गया, बाद में देख ही लोगे आप। साफ साफ मैं इसे मिटा देता हूँ और फिर साफ साफ कर देते हैं, बाकी नोट्स में ये साफ साफ ही आएगा, ठीक है। ब्लू पेन लेते हैं। ये हमारे सामने था क्वेश्चन, समझते जाइएगा। क्वेश्चन में एक लाइबिलिटी और एसेट्स दे रखा है। लाइबिलिटी एसेट्स देने के बाद पहला पॉइंट कहता है कि भैया आप ऐसा काम करो, एग्जिस्टिंग जो इक्विटी शेयर हैं सौ रुपए वाले उसको फुल्ली पेड अप बना दो। तो जब ये लाइन कहा तो आपको समझ जाना चाहिए कि पहले जो बैलेंस शीट में शेयर होंगे वो पार्टली पेड अप होंगे, तभी बात कह रहा है। तो बैलेंस शीट पे नजर आपने देखा, एक नजर डालो तो यहाँ पे कहता है साठ रुपए ही पेड अप थे सौ में से, तो चालीस क्या था हमारा, नहीं था पेड अप। तो वो चालीस मैंने क्या करा, मंगवाया है। चालीस जब मैंने मंगवाया है तो चालीस मंगवाने की एंट्री ये है, समझ में आई बात आपको? चालीस मैंने क्या करा, मंगवा लिया। आगे कहानी में ट्विस्ट ये आता है, बोलता है भैया आप मंगवा लिया है तो इन सभी शेयर को उठा के आप बीस का एक कर दो, इसकी वैल्यू ही कर दो कितनी, बीस रुपए की। अब इस सवाल में एक बात ध्यान रखना, यहां यह कहा है क्या फुल्ली पेड नहीं कहा, इसका मतलब बाकी अस्सी बाद में मांग सकता है। तो बीस रुपए का एक कर दो, तो सीधी सी बात है बीस रुपए का एक करने के लिए मैंने यहां पे ओल्ड इक्विटी न्यू इक्विटी और ये ऐसे कर दिया, और इस बीस रुपए में करने का दो लाख का सामान देना पड़ा, दस के बदले तो आठ का फायदा हो गया। अगले पॉइंट में कहता है डिस्चार्ज कर दो डिबेंचर होल्डर। मैंने कहा जब डिबेंचर होल्डर आ जाए तो आप समझ लेना कि इंटरेस्ट के साथ होगा।
तो इंटरेस्ट मिला के डिबेंचर होल्डर का पैसा जो बन रहा था वो बन रहा था टोटल देखा जाए तो आठ लाख अस्सी हजार। बोलता है भैया हम उसे छह लाख में निपटारा कर देंगे, छह हजार और सौ रुपए वाले नए डिबेंचर दे देंगे। तो भैया यहाँ भी फायदा हो गया, जिसको रिकंस्ट्रक्शन में कर दिया। कहता है क्रेडिटर में तीन लाख रुपए यादव को पेड कर दो और बाकी के तीन लाख को शेयर दे दो। तो क्रेडिटर मैंने यहाँ बाइफिकेशन कर दिया, भैया ग्यारह लाख पचास हजार में यादव आठ पचास का था और बाकी तीन का था, तीन को तीन ही मिल गया, यादव बेचारे को तीन लाख ही मिल पाया, तो बाकी का रिकंस्ट्रक्शन में फायदा पहुंच गया। आगे कहता है ये the amount of available writing off, जो भी है राइट ऑफ कर दो, किसको, सरप्लस को जीरो करो यानी रिकंस्ट्रक्शन नुकसान में, गुडविल को कर दो और एसेट्स को कर दो। मैंने ये सारा काम कर दिया। फाइनल कहता है पास जर्नल एंट्री, तो ये और जो अगले पेज पे आपने देखा था वो जर्नल एंट्री का पार्ट था। इसके बाद भैया रिकंस्ट्रक्शन बना लो, अगले पेज पे हमने रिकंस्ट्रक्शन भी बना लिया, रिकंस्ट्रक्शन डेबिट और क्रेडिट करके वहां से एक बैलेंसिंग फिगर निकल गया है बीस हजार रुपए कैपिटल रिजर्व का। कहता है भैया आप बैलेंस शीट भी बना के दिखाते हो, तो बैलेंस शीट बनाने गए तो भैया अब ये छह लाख का नहीं होगा, तो सर कितना होगा, दो लाख के बन रहे थे और तीन इशू करे तो ये पांच लाख होगा। भैया ये अब नहीं होगा, जीरो होगा। भाई साहब ये नहीं होगा डिबेंचर, अब ये छह लाख का हो जाएगा, है ना। ये नहीं होगा सर क्योंकि कट गया। बैंक ओवरड्राफ्ट भी नहीं है क्योंकि वो पेमेंट हो चुका है, और क्रेडिटर भी नहीं है। अब बस एक और पार्ट यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस में आ जाएगा, कैपिटल दैट इज ट्वेंटी थाउजेंड का, जहां मर्जी आ, मतलब अकॉर्डिंग टू एडजस्ट कर लोगे। तो ये आ गया ग्यारह लाख बीस हजार नई बैलेंस शीट की टोटल। एसेट्स में भाई साहब गुडविल नहीं होगा, ये एक लाख दस हजार होगा, ये पूरे चार लाख होंगे, ये पांच साठ होगा। भैया प्रिलिमिनरी एक्सपेंस नहीं होगा, इसके बदले हमारे पास एक कैश का बैलेंस आ जाएगा दैट इज पचास हजार। इसको टोटल जब करने बैठेंगे तो ये भी आ जाएगा ग्यारह लाख बीस हजार। इस तरीके से हमारा नए वाला बैलेंस शीट भी तैयार हो जाएगा। लेकिन ये जो फॉर्मेट है ये नए बैलेंस शीट का फॉर्मेट प्रॉपर नहीं है, आपको प्रॉपर तरीके से बनाना है नए बैलेंस शीट का। क्लियर? अगले सवाल पे चलो। चलिए सर एक और सवाल देखते हैं। <coughs> अच्छा, कुछ बच्चों का कहना है सर आप सारे क्वेश्चन इसके करा रहे हो, बुक के भी कराओगे क्या? तो ओल्ड रिकॉर्डेड में बुक के क्वेश्चंस अवेलेबल हैं पूरे, नए रिकॉर्डेड में मैं शिवदास के करा रहा हूं। तो आप जो बच्चे अभी एनरोल मेरे पास पढ़ रहे हैं उनका तो फायदा ही फायदा, बुक के भी क्वेश्चन सारे वीडियो मिल रहे हैं और पास्ट ईयर के क्वेश्चन का भी वीडियो मिल रहा है, तो डबल बेनिफिट हो गया। आप जहां प्रैक्टिस बस आपको करने हैं, आपके पास कंटेंट और प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस पूरे मिलेंगे आपको, बस आपको प्रैक्टिस करना है कि कितनी जल्दी जल्दी आप निपटाते हो। सर चलिए एक इक्विटी एक एसेट्स लाइबिलिटी मान लेते हैं। कहता है the company not doing well, मतलब कंपनी अच्छा खासा काम नहीं कर रही। It was accumulated lots of loss, काफी सारे नुकसान है।
Revaluation of assets following, बोलता है भैया लैंड को अब इतना कर देंगे, फर्नीचर को देखो। अब एक बात सुना, रीवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स का मतलब है अब ये इतने का है। बोलता है कि भैया लैंड एक अस्सी का हो जाएगा, तो चेक करो भैया लैंड कितने का था आपका, कितने का था, यहाँ फायदा हो गया। इसके बाद फर्नीचर कहता है बहत्तर का कर दो, फर्नीचर बहत्तर का कर दो, कितने का था, अस्सी का, यहाँ नुकसान हो गया। प्लांट एंड मशीनरी दो लाख का कर दो, प्लांट एंड मशीनरी कितना था, चार, यहाँ भी भैया नुकसान हो गया। स्टॉक को दो लाख का कर दो, तो स्टॉक कितने का था भैया, यहाँ भी नुकसान हो गया। और बाकी ऐसे जो था वही है, उसमें कोई बदलाव नहीं है। The following scheme reconstruction approved by the court, court ने अप्रूव्ड कर दिया, कहता है कि इक्विटी शेयर कन्वर्ट इनटू दो रुपए। बोला वो भैया जितने का भी इक्विटी है ना इसको दो का बना के खत्म करो। तो भैया यहाँ पे अगर मैं इक्विटी नंबर पूछूँ तो बीस लाख के और दस रुपए वाले थे, तो इसका मतलब दो लाख इक्विटी शेयर थे। अब दो लाख इक्विटी शेयर को दो रुपए में कन्वर्ट कर दो तो अब कितने हो जाएँगे, चार लाख। तो यहाँ फायदा कितना फायदा है, चार लाख, हाँ कितना फायदा हो जाएगा, सोलह लाख रुपए का। ठीक है, चलिए तो हम एंट्री करते जाते हैं ना साथ के साथ। तो पहले हम लिख देते हैं old equity account debit to new equity चार लाख और टू सोलह लाख। क्लियर है जी। अगले पॉइंट पे आते हैं, कहता है भैया ten percent preference share holder को कन्वर्ट कर दो, बारह परसेंट प्रेफरेंस शेयर चालीस रुपए का एक कर दो उसको। पहले कितना था, सौ रुपए का, यानी पहले हमारे पास पांच लाख को डिवाइड अगर सौ से करें तो पांच हजार के शेयर थे। अब बोल रहा भैया इन पांच हजार को जो पहले सौ रुपए का ये एंजॉय कर रहे थे ना, पहले तो खत्म करो, ten percent preference share capital खत्म, पांच लाख। बोला आ जाओ भाई तुम्हें परसेंटेज बढ़ाए तुम्हारा, कितने परसेंट कर दिया। अब बोला कि इसको कितने का कर दो सर, चालीस का, तो पांच हजार इंटू में चालीस, तो इसको कितने मिलेंगे अब, और फायदा कितने, समझ में आ रहा है। The debenture holder, holder आ गया भाई साहब, ध्यान देना, होल्डर में इंटरेस्ट को भी ध्यान देना है कि नहीं है। फोरगो, फोरगो का मतलब छोड़ रहा है, क्लेम बाय चौहत्तर हजार। डिबेंचर होल्डर बोलता है चल ठीक है मेरे को चौहत्तर हजार मत दियो, तो पहले पता तो करे डिबेंचर होल्डर तेरे को देना कितना है। तो डिबेंचर होल्डर को देना है दो लाख डिबेंचर होल्डर को देना है दो लाख। उसने बोला भैया चौहत्तर हजार रुपए मुझे मत दियो, मैंने कोई बात नहीं चौहत्तर नहीं देना। अब चौहत्तर नहीं देना तो इसमें क्या क्या इंक्लूडेड है ये नहीं बता रहा क्वेश्चन में, तो मान लेते हैं हम कि वो अपना इंटरेस्ट और कुछ पार्ट डिबेंचर के छोड़ रहा होगा। तो यानी पहले तो मेरा इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा, इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा मतलब जो ब्याज दे रखा है क्वेश्चन में वो खत्म हो जाएगा। इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट कितने, चौबीस सौ, और डिबेंचर भी कुछ खत्म होंगे, चौबीस हजार है क्या, अच्छा हजार, डिबेंचर भी खत्म होंगे। डिबेंचर अकाउंट डेबिट कितने डिबेंचर खत्म करोगे, चौहत्तर हजार में से चौबीस हजार तो हमारे थे इंटरेस्ट, बाकी बच गए पचास हजार के डिबेंचर। ध्यान दीजिए ज्यादा आपको इधर नहीं जाना। उसने बोला बस चौहत्तर हजार को वेव ऑफ करेगा वो अपना, तो चौहत्तर में से क्या क्या इंटरेस्ट का पैसा वो छोड़ने को तैयार हो गया और कुछ सम पार्ट। तो भैया अगर चौहत्तर में से चौबीस इंटरेस्ट का पैसा तो डिबेंचर का पैसा कितना छोड़ रहा होगा, पचास हजार। अब हमारा फायदा समझ में आया, यानी सर नए वाले बैलेंस शीट में अभी मैं लिख देता हूं, नए वाले बैलेंस शीट में कौन बच्चा बताएगा डिबेंचर होगा या नहीं होगा, होगा तो कितने का होगा। पहले बताओ नए वाले बैलेंस शीट में डिबेंचर होगा या नहीं होगा, बताइए। होगा नए वाले बैलेंस शीट में, क्योंकि सारा डिबेंचर थोड़ी खत्म हुआ। अब कितना होगा डिबेंचर बताओ। तो सर नए वाले बैलेंस शीट में डिबेंचर होगा, क्योंकि हमने सिर्फ डिबेंचर को जो कैंसिल किया है वो तो किया है पचास हजार का, तो नए वाले बैलेंस शीट में डिबेंचर हो जाएगा डेढ़ लाख का। कितने का, डेढ़ लाख का। सही जवाब डेढ़ लाख का। तो बस बात तो समझ ही आ गई इसका मतलब आपको, ठीक है। अगला पॉइंट, the redeemable है द डिबेंचर होल्डर फोरगो, ये तो हो गया। The revaluation of assets adopted, कहता है जो रीवैल्यूएशन था ना, बोल रहे हैं इसको मान लो और ऐसे ही चलो। तो भैया कुछ फायदे थे कुछ नुकसान थे, एक में फायदा, फायदा था बाकी सब में नुकसान। लैंड एंड बिल्डिंग में बस फायदा हो गया, तो land and building to reconstruction. Sir कितना फायदा हुआ, लैंड एंड बिल्डिंग डेढ़ का था और यहां बोल रहा है एक अस्सी, तो फायदा तीस का, सही लिख रहा हूं ना मैं, तीस। अब बाकी में नुकसान, तो reconstruction debit बाकी में नुकसान, reconstruction अकाउंट डेबिट टू क्या क्या sir, to furniture sir, to P and L sir, to stock sir, to plant and machinery. और कुछ भी रह गया क्या बताइए, और कुछ भी है सर? फर्नीचर कितने का कम भैया, अब कह रहे हो बहत्तर, पहले था अस्सी तो आठ। प्लांट एंड मशीनरी कितने का कम, सॉरी पी एंड एल चौदह लाख पैंतीस हजार। सर स्टॉक कितने का कम, अब पहले तीन लाख का, अब दो लाख का। सर प्लांट एंड मशीनरी कितने का कम, पहले दो लाख का, अब प्लांट एंड मशीनरी अब दो का, पहले चार का। तो टोटल नुकसान देखा जाए तो चौदह दो सोलह और एक सत्रह, सत्रह अठारह लाख अस्सी हजार है ना, तो अठारह लाख पंद्रह हजार। कैसे जोड़ रहे हो आप? ये अस्सी हजार है, आठ हजार है, आठ हजार, अच्छा ये आठ है, मैंने अस्सी मान लिया ना, तो ये आ जाएगा तीन चौदह तीन सत्रह पैंतीस और आठ, पैंतीस और आठ कितने होते हैं बोलो, तैंतीस तिरतालीस, ठीक है। आगे चलते हैं, कहता है provision ten percent made against debtor, भैया ये भी नुकसान, तो मैं इसी एंट्री में इसको कर सकता हूं इनकॉर्पोरेट। प्रोविजन यानी टू प्रोविजन डेटर पे, तो भाई साहब डेटर कम, कितने का डेटर कम, आ, डेटर था हमारा नब्बे का, डेटर कितने का, नब्बे पे कितना कम, दस परसेंट यानी नौ हजार, इसमें अभी बढ़ेगा। कहता है goodwill and losses written off completely, okay भाई साहब गुडविल भी रिटर्न ऑफ करना है, ये भी आएगा। टू गुडविल कितना है, एक लाख पिछहत्तर हजार। कहता है एक्सपेंस ऑफ internal reconstruction पंद्रह हजार रुपए पेड इन कैश। अब जब रिकंस्ट्रक्शन होता है ना तो साधारण व्यक्ति नहीं करता रिकंस्ट्रक्शन, कोई एडवोकेट कोई सीए ये करेगा आके, तो अब वो करेगा तो फ्री में तो काम करेगा नहीं, उसके बदले पैसे लेगा। जैसे डिसोल्यूशन में याद होगा, जब डिसोल्यूशन होता था तो हम पेमेंट करते थे जो डिसोल्व कर रहे हैं, ऐसे रिकंस्ट्रक्शन जो करता है उसको पेमेंट करते हैं, उसे रिकंस्ट्रक्शन कहते हैं। तो रिकंस्ट्रक्शन में जब पेड करेंगे हम तो पूरा का पूरा ही नुकसान है भाई। तो हम यहाँ पे एंट्री पता क्या करेंगे, reconstruction account debit to bank payment done, to bank payment done, कितने, पंद्रह हजार। लो जी खत्म, इन सबको जोड़ दो, गलत टोटल था। उन्नीस लाख उन्नीस सत्ताईस। कहता है पास जर्नल एंट्री, हाँ कर दिया जर्नल एंट्री। अब एक पार्ट जर्नल एंट्री का रह जाता है, कौन सा? कैपिटल रिजर्व वाला। वो चेक करते हैं, फायदा सोलह लाख, पहले फायदा जोड़ लेता हूं, तीन लाख उन्नीस लाख, फायदा चौहत्तर हजार, फायदा तीस हजार, है ना, और कहीं फायदा है नहीं, नुकसान उन्नीस लाख सत्ताईस हजार, नुकसान पंद्रह हजार, तो टोटल बासठ हजार बने। तो यहां पे आ जाएगा क्या, reconstruction टू कैपिटल रिजर्व, ये भाई फाइनल आंसर आ गया। चेक कर सर, गिवन है बैलेंस शीट में इंटरेस्ट, यस ये गिवन है। ओहो ये भाई साहब कहां जाएगा? Share issue expense, underwriter commission, preliminary expense, तो शेयर इशू एक्सपेंस भी राइट ऑफ होगा। मैंने नोट लिखवाया था ना बिना बताए, कितने का है? तो भैया पच्चीस और बढ़ा दो, यहां बावन हो जाएगा बस। और भैया फायदे में पच्चीस और कम कर दो, कितने होंगे? बासठ में से पच्चीस कम, सैंतीस। ठीक है, इसको बोले या ना बोले करना है। Share issue expense is also preliminary, कर दिया ना बावन है, जोड़ के मैंने बावन कर दिया पहले से, तो बुक में तो ये भी होगा ना पंद्रह हजार, और भी कुछ होगा ऊपर नीचे से, टोटल देख लो नहीं तो, ठीक है ना। सर डिबेंचर रिपीट कर दो, डिबेंचर रिपीट कर देते हैं। सर डिबेंचर कहता है ये डिबेंचर होल्डर है और ये कहता है मैं पैसे नहीं लूंगा, मैं पैसे नहीं लूंगा। मैंने बोला भाई तेरे पहले पैसे तो बता कितने हैं, बोला चौबीस हजार ब्याज के हैं और दो लाख रुपए डिबेंचर के हैं। इसने बोला मैं पैसे नहीं लूंगा, कितने नहीं लेगा? इसने बोला बस चौहत्तर हजार नहीं लूंगा, बाकी तो लूंगा। मैंने बोला ठीक है भाई, चौहत्तर हजार में तेरे चौबीस हजार ये कट गए ब्याज के और बचे पचास, पचास हजार यहां से कट गए, यानी तेरे डिबेंचर अब रह गए डेढ़ लाख का। तो हमारा फायदा जो है, एक तो इंटरेस्ट खत्म हुआ, डेबिट कर दिया, डिबेंचर भी कट गए पचास के डेबिट, और टोटल फायदा चौहत्तर हजार।
देखिए फिर अगले क्वेश्चन पे चलें। डेटर वाला पार्ट कहता है प्रोविजन, प्रोविजन में तो डेटर कम ही होना होता है ना, तो डेटर रिड्यूस कर दिया। क्वेश्चन नंबर था ये, ठीक है। बाकी इन सभी के आंसर्स ना टेन ईयर के अंदर प्रिंट हो चुके हैं। जो बच्चे नए हैं सेम टू वाले उनको अभी मिल जाएगा, और जिन बच्चों ने पुराने वाले टेन ईयर जो कि सेम फोर वाले बच्चे होंगे उन्होंने अगर खरीद लिया है तो उनको ये अवेलेबल होगा। तो आंसर का फॉर्मेटिंग क्या होना चाहिए वो अभी मेन कॉन्सेप्ट देखना है सर। कॉन्सेप्ट अगर आपको आगे तो बात ही खत्म। और मैं नहीं समझता, मैं बताऊं ना तो ये चैप्टर आपका एग्जाम में एक फेवरेट चैप्टर बनने वाला है कि भैया पेपर में दस पंद्रह नंबर का ऐसा क्वेश्चन आए, फटाफट ढूंढो और फटाफट पहले इसको निपटा दो। बस मेन होगा क्या, लैंग्वेज, और लैंग्वेज के आपको कम से कम दस से बारह क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तभी आएगा। न्यू क्वेश्चन करेंगे, वो वाला भी करेंगे, ऐसा नहीं कि नहीं करना, करना है वो, पर एडजस्टमेंट के अकॉर्डिंग चलेंगे ना। सर सवाल में क्या कहता है, following balance sheet X limited का है, कुछ एसेट्स कुछ लाइबिलिटी सब कुछ गिवन है। कंटिंजेंट लाइबिलिटी, कंटिंजेंट लाइबिलिटी का मतलब ध्यान देना, claim for damage pending total, claim for damage pending total का मतलब है भैया कोर्ट के अंदर क्लेम हुआ है, बात करेंगे बाद में। कंटिंजेंट, कंटिंजेंट लाइबिलिटी का मतलब ही होता है कि ये वो लाइबिलिटी है जिसको देना पड़ भी सकता है, देना पड़ भी सकता है और नहीं भी, डिपेंड करता है सिचुएशन पे, इसलिए इसका नाम पड़ जाता है कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी। जैसे प्रपोज डिविडेंड याद होगा, देना पड़ भी सकता है और नहीं भी, डिपेंड करता है शेयर होल्डर के अप्रूवल पे, अगर उसने अप्रूव्ड कर दिया तो देंगे, नहीं करा तो नहीं देंगे। कहता है the following scheme reconstruction has been duly approved. ठीक है सर, ये दो चार लाइनें तो हर बार बोलते ही हैं एग्जामिनर में। आगे कहता है ऑल इंटेंजिबल एसेट्स, अरे एक मिनट, ठीक है ये हुआ क्या, ठीक है। पहला पॉइंट है, फर्स्ट पॉइंट क्या है, फर्स्ट पॉइंट है the preference share were to be reduce equal number of fully paid preference share eighty rupees each. यानी हमारे क्वेश्चन में जो भी प्रेफरेंस शेयर है वो देखा जाए तो कितने का है साहब, सौ रुपए का है। इसको हम रिड्यूस कर देंगे और बना देंगे अस्सी रुपए का। तो सात परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर होता है, इसकी भी हम बात चर्चा कर लेंगे। तो seven percent preference share capital account debit. Sir पहले पुराना कितने का था सर? पांच लाख का। और बोला गया भैया अब न्यू प्रेफरेंस शेयर दे दो, और नए वाले प्रेफरेंस शेयर दे देते हैं इसको। न्यू प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने का दे दो सर? अस्सी का कर दो। तो पहले नंबर कितने थे? पांच हजार, तो पांच हजार ही रहेंगे, लेकिन अब उसको कितने का कर देंगे हम? अस्सी। तो that is आपका हो जाता है चार लाख। तो यहां पे हो गया हमारा फायदा, और वो चला जाएगा रिकंस्ट्रक्शन में। कितने रुपए चले जाएंगे? एक लाख। बताइए किसी बच्चे को इस सवाल, इस पॉइंट में डाउट? पहला पॉइंट मैंने डन कर दिया है, पहला पॉइंट डन कर दिया, किसी को डाउट? बच्चे कह रहे हैं सर क्लियर नहीं दिख रहा क्वेश्चन, जूम करना पड़ेगा फिर तो। मैं जूम कर देता हूं, कोई बात नहीं। इस क्वेश्चन को फिर थोड़ा सा अब आपको दिखेगा, जो जो मैं करूंगा आप देख लो, दिख रहा है, क्योंकि मैं एक एक पढ़ पढ़ के करूंगा, जैसे जैसे पढ़ता जाऊंगा ऊपर करता जाऊंगा, ठीक है। दिख रहा है सबको? ठीक है, चलिए हमने पहला एडजस्टमेंट डन कर लिया ए पार्ट, जिसके अंदर बोला गया था प्रेफरेंस शेयर को हमने रिड्यूस कर दिया है एट्टी का। किसी को दिक्कत इसके अंदर? ऊपर वाला पार्ट अगर नहीं भी दिख रहा कोई दिक्कत नहीं है, अमाउंट के हिसाब से मैं बोल दूंगा इतने का दे रखा तो वो पता चल जाएगा। अब बता दीजिए फटाफट, क्लियर है आपको? हाँ सर इलस्ट्रेशन एट है बुक में। अब जो भी हो सकता है किताब के अंदर भी सवाल मिल जाएगा, जिनके पास किताब है वो किताब में से देख लेंगे, नहीं जिसके पास है वो सामने दिख रहा है। आगे कंटिन्यू खत्म नहीं हुआ, इसी के आगे कहता है and equity share equal number fully paid ढाई रुपए का। इक्विटी शेयर को हम फुल्ली पेड कर देंगे कितने का? ढाई रुपए का। तो भैया इक्विटी शेयर को भी कर देंगे हम old equity share, old equity share capital भैया कितने का था ओल्ड इक्विटी शेयर कैपिटल? दस लाख रुपए का, है ना। और टू न्यू इक्विटी शेयर, तो दस लाख थे ना, वो नंबर कितने थे इक्विटी शेयर के पता है आपको? एक लाख। तो एक लाख का ढाई करने वाले हम, तो अब मिलेगा आपको कितने का? ढाई लाख का इक्विटी शेयर कैपिटल। और हमारा फायदा कितने? साढ़े सात। समझ में आई बात आपको? पहला एडजस्टमेंट मैंने डन कर दिया, किसी बच्चे को कोई भी डाउट है तो पूछ लीजिए। एक एक एडजस्टमेंट करके हम समझ समझ के करेंगे। किसी को डाउट है फर्स्ट एडजस्टमेंट? क्योंकि आगे आगे एडजस्टमेंट जाएगा तो ये मत बोलिएगा सर पहले वाला बता दीजिए। अभी हम इस क्वेश्चन का पहले बात कर लेते हैं, 2022 वाला भी करेंगे, पहले चैप्टर एक बार खत्म हो जाए वो भी करा देंगे। बच्चे कह रहे हैं सर अगेन ये सवाल जो है, जो मैंने पहला पॉइंट किया है क्या कहता है, और ऑल्दो 10 क्वेश्चन कर चुके हैं पीछे हम, सवाल में कहता है प्रेफरेंस शेयर होल्डर जितने भी थे उसको 80 रुपए का बना दिया जाए और इक्विटी शेयर होल्डर को ढाई रुपए का बना दिया जाए। तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर जो भी थे हमारे, पहले ओल्ड वाला लिया और 80 का बना दिया और यहाँ पे ढाई बना दिया, इससे ज़्यादा कुछ नहीं किया हमने, सिर्फ फर्स्ट एडजस्टमेंट को ही किया है अभी, सिर्फ और सिर्फ हमने फर्स्ट एडजस्टमेंट ही किया है। अगले एडजस्टमेंट पे चलें, कहता है all intangible assets write off. अब इंटेंजिबल एसेट्स राइट ऑफ में आपका गुडविल वगैरह सब कुछ आ जाएगा और वो भी एसेट्स आ जाएगा जो कि हमारे फिक्टिशियस होते थे। जैसे इसको भी करना होगा राइट ऑफ, इसको भी करना होगा राइट ऑफ, पेटेंट को भी करना होगा राइट ऑफ और गुडविल को भी करना होगा राइट ऑफ। समझ में आई बात आपको? कहता है all intangible assets write off, तो किस किस को करना है? Profit and loss, preliminary expense, patent और गुडविल। राइट ऑफ करने का मतलब क्या होता है, इसको जीरो कर दो, और जीरो करने का मतलब इसको क्रेडिट करो और सारा नुकसान ही एक तरीके से। तो हमारा आएगा reconstruction account debit, reconstruction account debit, और सबसे पहले to profit and loss, to preliminary expense, to goodwill और टू पेटेंट। सर अब पी एंड एल का बैलेंस अगर देखा जाए तो कितने का था? चार लाख, कितने का? नब्बे हजार। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कितने का था? अस्सी हजार। सब गुडविल कितने का है और पेटेंट कितने का था? अब टोटल कर लीजिए, कितने बन गए टोटल? कितने?
भाई आप सब टोटल नहीं करते, पहले के बच्चे मैं क्वेश्चन कर रहा होता था और यहाँ लिखता पहले ही बता देते थे, लेकिन कोरोना के चक्कर में ना बच्चे कुछ भी नहीं कर रहे हैं आजकल। जो ये कोरोना वाले जितने बच्चे हैं ना वो पढ़ नहीं रहे, वो सब इंतजार करते हैं कि कुछ चमत्कार फिर से हो जाए। भाई जब मैं टोटल कर रहा हूं तो टोटल करिए, आपका समय भी बचेगा और आपको आदत भी होगी। बच्चे पूछ रहे हैं सर यहाँ पे गुडविल राइट ऑफ करने के लिए बोला नहीं तो आपने क्यों किया? अब ना इंटेंजिबल एसेट्स जब बोल दिया जाए ना, इंटेंजिबल एसेट्स, तो इंटेंजिबल एसेट्स में सब कुछ आ जाता है, ध्यान रखना, इंटेंजिबल एसेट्स में सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। कितना है टोटल? अभी तक नहीं निकाल पाए। 695, 695 ऑनलाइन लाइव वाले बच्चों ने बता दिया, देखो 695। अगले पॉइंट पे आते हैं, देखिए stock to be revalued 380, debtor consider doubtful debts written off. भाई साहब स्टॉक को हमें 380 करना है और पहले देखा जाए तो स्टॉक कितने का था, 430, तो 380 हो गया, तो मुझे इसको भी करना पड़ेगा रिकंस्ट्रक्शन टू स्टॉक और टू डेटर, डेटर भी घटेगा ना सर, स्टॉक कितने का घटेगा, डिफरेंस लेना पड़ेगा। अब 380 का हो गया, पहले 430 का था तो 50। और सर डेटर को बोला राइट ऑफ करने, तो यहाँ पे ना डेटर का प्रोविजन दे रखा होगा, कहता है debtor consider good, debtor consider doubtful, कहता है डाउटफुल वाले को खत्म करो, डाउटफुल वाले को क्या कर दो, रिटर्न ऑफ। तो 30,000 रुपए बेकार के डेटर हैं, तो 30, तो ये आ जाएगा 80,000। भैया इसके बीइंग की बात करें ना, आप सेम लाइन लिख सकते हो बीइंग के अंदर अपने नॉलेज के हिसाब से और अपने, अपने जो भी आपको लगता है, जैसे पहले वाले पॉइंट का मैं लिख सकता हूं कि preference share reduce to rupees इतने का, इक्विटी शेयर रिड्यूस टू इतने का, और इसमें कह सकता हूं इंटेंजिबल एसेट्स रिटर्न ऑफ, और इसमें कह सकता हूं मेरा एसेट्स रिवैल्यूएशन हो गया। बीइंग अपने हिसाब से लिखोगे आप, ठीक है। चलिए सर अगले पॉइंट पे चलें, अगले पॉइंट पे चला जाए। मैं इस पॉइंट को ऊपर करता जाऊंगा, नीचे करता जाऊंगा, ठीक है। अगला point, preference share holder agree to waive off half of arrear of dividend in receive equity share in lieu of balance. Preference share holder कहता है कि भैया जितना भी मेरा डिविडेंड है तो मैं सब छोड़ने के लिए तैयार हूं, लेकिन उसमें आ, आधा छोड़ने के लिए तैयार हूं, बाकी मुझे क्या दे दो, In lieu of, in lieu of होता है बदले में, इसके बदले में, इन लियू ऑफ होता है इसके बदले में। तो क्या कहता है, preference share holder agree to waive off. Waive off का मतलब छोड़ देंगे भैया, कितना, हाफ डिविडेंड। और उसके बाद कहता है एंड रिसीव इक्विटी शेयर, और बोलता है हमें इक्विटी शेयर भी चाहिए इन लियू ऑफ बैलेंस, यानी हाफ छोड़ दिया तो बैलेंस कितना बचा, हाफ। उसके लिए क्या मांग रहा है ये? तो सिंपल सी बात है, अगर हम देखें यहाँ पे तो ये हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल था, मैं यही कर रहा हूँ, ठीक है। और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल देखा जाए तो कितने का था, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भाई साहब कितने का था, पाँच लाख रुपए का, है ना, कितने का था, और रेट क्या था, सेवन परसेंट। चलिए आ जाइए, पाँच लाख का था सेवन परसेंट, और एरियर कितने साल का था हमारा, ओहो अब उसका कोई जरूरत ही नहीं है, सीधा सीधा दे दिया इसने चौदह हजार। क्या कहता है, प्रेफरेंस शेयर का एरियर डिविडेंड चौदह हजार है, तो भैया प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड जो है वो कितना है, चौदह हजार में से आधा मैंने सात हजार, और आधे की बात करें तो सात हजार, आधा आधा हो गया ये, हाफ हाफ। बोला एक पार्ट जो आधा है इसको कर दो जीरो, हम नहीं लेंगे इसका, और एक पार्ट के बदले दे दो इक्विटी शेयर कैपिटल। लेकिन सर इक्विटी शेयर कैपिटल तो हमारा कितने का, टू पॉइंट फाइव का, तो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर देखा जाए तो कितने आएँगे, सात हजार डिवाइडेड बाई टू पॉइंट फाइव, कितने आ रहे हैं, इसने बोला अट्ठाईस सौ का मुझे इक्विटी शेयर दे दो, कहने का मतलब ये है। अब मुझे बताइए आप, हमारा कितने का फायदा हुआ या कितने का नुकसान ही हुआ यहाँ पे, फायदा है नुकसान बता दें, जल्दी जल्दी बता दें लाइव क्लास वाले बच्चे, फायदा लॉस। गुनगुन का कहना है सर लॉस हुआ, राबिया का कहना है सर प्रॉफिट हुआ, पिंकी का कहना है प्रॉफिट हुआ, काजल का प्रॉफिट, अंजलि का लॉस, गर्वित का लॉस, निधि का प्रॉफिट, बयालीस सौ का प्रॉफिट। ये बयालीस सौ कैसे आ गया भाई साहब? हाँ जी बताइए प्रॉफिट लॉस। तो इसका आंसर है, पहले सबसे पहले आपने पैसा दिया है, सोचिए दिमाग लगाइए, दिमाग देखिए, तुक्का मारने से नहीं है, क्योंकि मैंने दो चीजें पूछा, प्रॉफिट लॉस, बच्चा बोलेगा कुछ ना कुछ तो ये तुक्का हो गया। कुछ बच्चे जेन्युइन आंसर भी दे रहे हैं, समझिए कैसे इसका आंसर दोगे। सबसे पहले देखो आपने पेमेंट किया है, यानी आपने इक्विटी शेयर कैपिटल दिया है, क्या आपको इसको पैसे देने थे वाक्य, ये चेक करो। तो जवाब है सर इसको पैसे देने ही नहीं थे, क्योंकि अगर देने होते तो यहां नहीं होता, यहां होता।
अब देने नहीं थे फिर भी ना ना करते करते मैं सात हजार दे रहा हूं, तो मेरा पूरे सात हजार रुपए का लॉस हो जाएगा ये। तो एंट्री लॉस का क्या करेंगे, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट डेबिट और टू बदले में दे क्या रहे हैं, इक्विटी शेयर कैपिटल सर सात हजार। और ये जो कैलकुलेशन मैंने करा है ना यहाँ पे, ये आपके लिए करा है ताकि बैलेंस शीट आगे पता नहीं बोला ही नहीं बोला देखेंगे, अरे बोला जाए बैलेंस शीट बनाने को तो उसके अंदर हम उस हिसाब से ट्रीटमेंट कर पाएंगे। आप देखिए समझ में आई बात आपको। और जो बच्चे नए ज्वाइन हुए हैं उनको पहले पुरानी क्लास देखनी पड़ेगी, आज चैप्टर एंडिंग का है, समझ में नहीं आएगा। और दूसरी बात, जिसने पहली क्लास मैंने डिविडेंड वाले के अंदर टाइम लिया था और बताया था कि अगर कोई भी ऐसा लाइबिलिटी जो बाहर है और बैलेंस शीट के अंदर नहीं है और उस लाइबिलिटी का बोला जाए कुछ नहीं देना तो कोई फर्क नहीं पड़ता भैया, पहले भी लाइबिलिटी नहीं था। अगर उस लाइबिलिटी को बोला जाए टेन परसेंट दे दो, चाहे कितना भी दे दो, तो सारा का सारा ही लॉस होगा आपका। ठीक है, चलिए सात हजार रुपए का हमारा क्या हो गया, ये लॉस हो गया सर, सात हजार रुपए का लॉस हो गया। ठीक है, चलिए अगला एडजस्टमेंट, और मैं कहूंगा अगला एडजस्टमेंट जो है ये सिर्फ एडजस्टमेंट नहीं, इस पूरे क्वेश्चन की जान है ये। मतलब इसी एडजस्टमेंट की वजह से मैं क्वेश्चन कराना चाह रहा हूं। क्या कहता है, debenture holder agree take over part of security of book value. Debenture holder agree करता है हमारा, क्यों एग्री करता है, debenture holder agree to take over part of security of books value 180 of rupees 250 in satisfaction part of their claim and were issue fresh 7% debenture with floating charge of all assets in lieu of interest payable to them, payment of additional cash 150। तो पहले हम देख लेते हैं बैलेंस शीट में डिबेंचर से रिलेटेड है क्या-क्या चीजें। तो अगर मैं बैलेंस शीट के अंदर जाता हूं, ये रहा आपके सामने बैलेंस शीट।
ठीक है, बैलेंस शीट के अंदर अगर देखें तो हमारे पास बैलेंस शीट के अंदर पाँच लाख रुपए का डिबेंचर है और बैलेंस शीट के अंदर सत्रह हजार पाँच सौ रुपए का ब्याज है। पहले तो ये है। तो सर बैलेंस शीट के अंदर पाँच लाख रुपए का डिबेंचर है और सत्रह पाँच सौ का, याद रखना मैं भूल जाऊँगा नहीं तो, ठीक है। मैं सारा एडजस्टमेंट ऊपर कर दूँ, बैलेंस शीट में से दो ही चीज था। और एक चीज और, इस डिबेंचर के ब्रैकेट में ना एक बात लिखा हुआ है, देखना अभी, अभी देख जाओ ब्लर आ रहा होगा। डिबेंचर के ब्रैकेट, ब्रैकेट के अंदर एक पॉइंट लिखा हुआ है, सिक्योर्ड बिल्डिंग। अब इसका मतलब क्या होता है कि जब हमने डिबेंचर इशू किया होगा ना, तो हमने अपना बिल्डिंग गिरवी रख दिया होगा उसके नाम पे। तो अब यहाँ पे भी देखो आपको दिख रहा होगा एक बिल्डिंग, ठीक है ना, बिल्डिंग। तो यही बिल्डिंग डिबेंचर होल्डर को गिरवी रखा हुआ है। तो ये हो गया सिक्योरिटी। तो मैं कह सकता हूँ कि जो मैंने डिबेंचर इशू किया था, यानी डिबेंचर मैंने लोगों से जो पाँच लाख रुपए कर्जा उठाया था, वो कर्जा मुझे सात परसेंट के हिसाब से ब्याज देना था और उसके ऊपर मुझे ब्याज जो बकाया था वो सत्रह हजार पाँच सौ था। इतनी सी बात समझ में आई, यही कह रहा है ये लाइन। और वो जो डिबेंचर मैंने कर्जा उठाया था उसके बदले मैंने डिबेंचर होल्डर के पास गिरवी रख दिया था सामान। और क्या गिरवी रख दिया था सामान? लैंड एंड बिल्डिंग गिरवी रख दिया था। जो लैंड एंड बिल्डिंग मैंने गिरवी रख दिया था उस डिबेंचर होल्डर के पास, उसकी कीमत छह लाख था, लेकिन गिरवी रखने का मतलब यह नहीं होता कि सारा उसका हो गया। अब जब कभी भी आप किसी के पास कोई सामान गिरवी रखते हो तो आप एज ए सिक्योरिटी भाई रख ले, हम तेरे पैसे लेके भाग नहीं रहे। इसका मतलब ये नहीं है कि तेरे पैसे नहीं देंगे तो तू सारा ले लेगा। तू, तेरे पास उतना ही अधिकार है कि तू इसमें से बेच के अपना पैसा कट करके वापस जो बच रहा है वो मेरे वापस देगा। यही होता है नियम नॉर्मल सा। तो आप यहाँ पे सिर्फ बैलेंस शीट को समझते हैं। बैलेंस शीट के अंदर मोटी मोटी बातें हैं सर, डिबेंचर है उसके ऊपर इंटरेस्ट है, और डिबेंचर जो लिया हुआ है उसके अगेंस्ट बिल्डिंग गिरवी है, बिल्डिंग की कीमत छह लाख है, डिबेंचर की कीमत पाँच लाख और इंटरेस्ट की सत्रह हजार पाँच सौ। चलिए ये बातें अगर आपको याद हो गई हो रिपीट कर करके, तो हम आ जाते हैं क्वेश्चंस पे। चलिए सर, सवाल में कहता है हमारे पास सेवन परसेंट डिबेंचर है, ध्यान दीजिएगा सेवन परसेंट डिबेंचर है और कीमत है उसकी पाँच लाख, और एक बिल्डिंग है और उसकी कीमत है कितनी, और इस डिबेंचर होल्डर का ब्याज भी है, इंटरेस्ट भी है, जो कि दिया नहीं है या दे दिया है। कौन बच्चा कहेगा दे दिया है नहीं दिया? सत्रह पांच सौ दे चुके हैं या नहीं दिया बताओ, कैसे पता चला नहीं दिया? क्योंकि ये लाइबिलिटी में शो हो रहा है। अगर दे दिया होता तो लाइबिलिटी में सवाल ही नहीं होता क्या आएगा। समझ में आ रहा है? अब क्वेश्चन का जो पढ़ रहे हैं, बड़ी बड़ी लंबी लंबी जो बातें कर रहा था क्वेश्चन, उसको पढ़ लेते हैं। कहता है डिबेंचर होल्डर, अब भैया मुझे बताओ डिबेंचर होल्डर का पैसा कितना है, यानी हम इसको बोलते हैं डिबेंचर होल्डर।
इसको बोलेंगे डिबेंचर होल्डर, यानी टोटल पैसा जितना देना है। सवाल कहता है debenture holder take a part of security book value एक अस्सी। सर इसको सिक्योरिटी क्या था, डिबेंचर होल्डर को सिक्योरिटी क्या था? इसका एक हिस्सा लिया, इसने पूरा नहीं लिया। बोलता है जो ये डिबेंचर होल्डर बोलता है कि भैया मुझे इस लैंड एंड बिल्डिंग में एक चीज पसंद आ गई, एक हिस्सा, और वो हिस्सा जो था आपका एक लाख अस्सी हजार का था, हम इसको लेने जा रहे हैं। बोला उसको आप मत समझिए, उसको हम ढाई लाख में ले लेंगे। समझ रहे हो बात? यानी एक अस्सी का मैं बिल्डिंग का पार्ट लूंगा और ढाई लाख की लाइबिलिटी खत्म। तो यानी कहने का मतलब है सर, कहने का क्या मतलब है, थोड़ा और ऊपर किया जाए, ये नोट्स में दिक्कत देगा। डिबेंचर का कहने का मतलब है भैया डिबेंचर जो है मेरा वो पांच लाख का है, और पांच लाख में से ये ढाई लाख रुपए माफ, ढाई लाख रुपए आपके माफ हो गए, और इसके बदले, इसके बदले हम आपसे क्या ले लेंगे, ये हिस्सा। अब आप डिबेंचर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो नुकसान फायदा, और इधर से भी देखो तो फायदा, फायदा तो एक ही गिनोगे ना, क्योंकि आपने बिल्डिंग को महंगे में एक अस्सी का सामान कितने में बेच दिया एक तरीके से, यही हो रहा है, कॉन्सेप्ट निकल रहा है। और इधर से सोचोगे तो आपको देना था ढाई, आपने एक अस्सी में निपटारा कर दिया, तो फायदा तो हो गया हमारा यहाँ पे। पहले ये वाली लाइन समझो जो यहां से यहां तक लाइन कह रहा है, full satisfaction of their claim, इसके एंड के बाद सेंटेंस अलग है, पहले यहां तक देखो, दोबारा मैं समझाता हूं। भैया मेरा पांच लाख का डिबेंचर था, सिक्योरिटी था, डिबेंचर होल्डर बोलते हैं भाई मैं एक काम करता हूं, तेरा बिल्डिंग में से एक लाख अस्सी हजार का मैं ले लेता हूं और मैं अपना डिबेंचर ढाई लाख का छोड़ दूंगा। समझ में आई यहां तक बात? अब इसकी जनरल एंट्री कर ले, हमारे पास से बिल्डिंग गया, हमारे पास से डिबेंचर भी गया, दोनों चीजें हुआ, इसकी जनरल एंट्री सर, इसको और जगह चाहिए सर, इसकी जनरल एंट्री सर, इसकी जनरल एंट्री देखी जाए तो मेरा debenture seven percent, seven percent debenture sir, debenture account sir कम हो गया, कितने का कम हुआ सर? और मेरा बिल्डिंग भी कम हो गया, कितने का सर? एक अस्सी का सर, फायदा हो गया। अगर ये एंट्री समझ में आ गया हो तो हम आगे चलें।
ये एंट्री समझ में आ गया हो तो आगे चलें, और कुछ इसके अंदर ऐसा गणित नहीं है जो कि आपको समझ में ना आए, सीधी सीधी बात है। यहां तक समझ में आ गया? यहां तक, यहां तक सबको क्लियर है? आगे बढ़े, आगे लाइन पढ़ते हैं, रेड लाइन से पढ़ रहा हूं। And where issue fresh seven percent debenture, इसका मतलब क्या हुआ? इसको हिंदी मीनिंग होता है इशू फ्रेश डिबेंचर, इसका मतलब नई डिबेंचर दे रहे हैं और हम डिबेंचर इशू करने लग रहे हैं with floating charge of all assets. जो आपके एसेट्स थे उसको गिरवी रख के, फ्लोटिंग चार्ज का मतलब होता है गिरवी, इसमें दो चार्जेस होते हैं, हम डिबेंचर चैप्टर में पढ़ेंगे, फ्लोटिंग चार्ज, और फ्लोटिंग चार्ज के अंदर भी दो पार्ट होता है, एक फिक्स होता है, एक क्रिस्टलाइजेशन होता है, तो हम वहां देखेंगे। फ्लोटिंग चार्ज का मतलब समझिए गिरवी रख के, तो इसका कोई लेना देना है नहीं। ये, ये वाली लाइन ना सिर्फ एग्जामिनर ना बच्चों को परेशान करने के लिए दे रहा है, तो इस लाइन का कोई मतलब निकलता नहीं है। तो कहता है भैया हम सात परसेंट डिबेंचर इशू करेंगे इन लियू ऑफ, मतलब हम डिबेंचर इशू करेंगे पेबल ऑफ इंटरेस्ट देम, मतलब इंटरेस्ट अब उसे देना नहीं है, डिबेंचर होल्डर को नहीं देना इंटरेस्ट, और पेमेंट ऑफ एडिशनल कैश दस हजार और डेढ़ लाख। मैंने बोला डिबेंचर होल्डर, ये है डिबेंचर होल्डर, अब समझना ये है डिबेंचर होल्डर। डिबेंचर होल्डर बोलता है कि भाई मेरे को और डिबेंचर दे दे, तो कंपनी ने कहा ठीक है भाई मैं तेरे को और डिबेंचर दे दूंगा। तो कंपनी इशू करने जा रही है इसको डिबेंचर, बोला ला पैसे दे, उसने बोला मेरे पैसे कितने बनते हैं डिबेंचर होल्डर के, मैंने समझाया डिबेंचर होल्डर तेरे ढाई लाख तो बराबरी पे हो गए और ढाई लाख रुपए और तेरे को देने हैं और ब्याज के सत्रह हजार पांच सौ रुपए और देने हैं। कायदे से देखा जाए तो तेरा पेमेंट कितना बन रहा है, दो लाख पांच सौ, कितना बन रहा है सड़सठ पांच सौ, यही बच गया है तेरा, क्योंकि तू ढाई लाख का बराबरी कर चुका है, है ना। तो भाई मैं, इसने बोला चल एक काम कर, डिबेंचर होल्डर क्या कहता है, मैं तुझे क्या करता हूं डेढ़ लाख रुपए और दे रहा हूं, मैं तुझे डेढ़ लाख रुपए पेड कर देता हूं। किसने कहा, ये कौन है भाई साहब, डिबेंचर होल्डर ने क्या कहा, मैं तुझे डेढ़ लाख रुपए और पेड कर देता हूं। कंपनी बोला ठीक है मैं तुझे डेढ़ लाख का डिबेंचर इशू करता हूं। बोला रुक जा, मेरा पहले कर्जा तू बोल रहा है ना दो सड़सठ पांच सौ है, इंटरेस्ट को हटा के मेरा कर्जा बोल तू, यानी मेरा कर्जा तू ढाई लाख ही रख और सड़सठ हजार पांच सौ इस कैश में एडजस्टमेंट कर दे, यानी तू समझ, तू पहले मेरे सड़सठ हजार पांच सौ ला, सड़सठ हजार पांच सौ देगा तू, और मैं अपने डेढ़ लाख मिलाऊंगा और तुझे दे दूंगा। एक तो ये हो सकता है। तो तेरे को कितना दूंगा मैं? एक लाख सड़सठ हजार पांच सौ, क्योंकि मैं डिबेंचर होल्डर से, डिबेंचर होल्डर कंपनी से क्या मांग रहा है? ब्याज मांग रहा है। बोल रहा है भाई ब्याज दे मेरे पहले तू, फिर मैं हिसाब बताऊंगा तेरे को। अब कंपनी से अगर मैं ब्याज लूंगा तो कितना ब्याज लूंगा? सत्रह हजार पांच सौ ब्याज आ गए मेरे पास, मैंने अपनी जेब से और निकाले कितने डाल दिए एडिशनल डेढ़ लाख। अब मैं बोलूंगा अब तू इसके डिबेंचर दे दे, तो कितने का डिबेंचर मांग रहा हूं मैं उससे? एक लाख सड़सठ हजार पांच सौ, क्योंकि एक पचास तो मैंने अपने पॉकेट से मिलाया और सत्रह पांच सौ उससे मिले थे, ये हो गया। अब दूसरे तरीके से सोचो भाई, डिबेंचर होल्डर ने कंपनी से बोले देख सत्रह पांच सौ तेरे पास है मेरे, तेरे से लिए नहीं ना अभी, तेरे पास ऑलरेडी है, डेढ़ लाख रुपए और ले ले तू। तो अब बताओ कंपनी कितने का डिबेंचर इशू करेगा उसे? एक लाख सड़सठ हजार पांच सौ। कहानी ये है समझने वाली बात। क्या कहता है दोबारा पढ़ते हैं। कहता है fresh issue seven percent debenture in lieu of interest payable them, मतलब इंटरेस्ट जो देना था उसको नेट कर दो आप, lieu of interest payment to them in additional, यानी इंटरेस्ट वाले को पार्ट के छोड़ के और एक्स्ट्रा मैं तुम्हें दे रहा हूं डेढ़ लाख। तो भैया तूने तो मुझे टोटल एक लाख सड़सठ हजार पांच सौ ही दे दिए ना। तो अब मैं डिबेंचर जो इशू करूंगा वो डिबेंचर इशू करूंगा, मेरे पास बैंक में पैसा आएगा। सर बैंक में डिबेंचर इशू ऐसे ही होता है ना, बैंक अकाउंट डेबिट कितना पैसा आएगा सर? डेढ़ लाख आया बस, इसमें से मेरा इंटरेस्ट कैंसिल हो गया तो इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट कर दो सर, कितना? सत्रह हजार। और सर फ्रेश डिबेंचर आ गया seven percent fresh debenture, seven percent fresh debenture कितने? ये देखिए एक बार पढ़ लीजिए लाइन आप। देखिए मैंने दोनों तरफ से बता दिया, या आप पहले पैसा ले लो फिर बाद में दे दो उसको वापस, या पैसा नहीं ले रहे अगला पैसा दे रहे हैं। लाइन कहता है इन एडिशनल फिफ्टी, यानी इंटरेस्ट इंटरेस्ट तुम रखो और एक्स्ट्रा ले लो पचास, सिर्फ इंटरेस्ट बोला रखने को उसने। क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर माने आपने बताया था इंटरेस्ट देना होगा, प्रेफरेंस शेयर में इंटरेस्ट कहां से आ गया? प्रेफरेंस शेयर में डिविडेंड होता है। क्लियर है? एक बार और बता दे, एक बार और बता दे। जर्नल एंट्री नहीं बताऊंगा, सिर्फ मैं ये कॉन्सेप्ट बताऊंगा, ठीक है? जर्नल एंट्री नहीं बताऊंगा, सिर्फ कॉन्सेप्ट बताऊंगा।
मैं इसको आपके लिए, आप जनरल एंट्री को बिल्कुल ध्यान ना दें, एकदम साफ साफ कर दिया। और ये एग्जामिनर का इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है। बाकी इस बार का एग्जाम जो है ना, वो तो एग्जाम का तैयारी एग्जाम के हिसाब से चलेंगे। अभी तो पहले मैं सिलेबस खत्म करने के पीछे लगा हूं। तो भैया हमारे पास डिबेंचर है 5 लाख का और बिल्डिंग है 6 लाख का। सर अब डिबेंचर के दो टुकड़े हो गए, सर डिबेंचर के दो टुकड़े हो गए, एक 2.5 लाख रुपए और बिल्डिंग के दो टुकड़े हो गए 1,80,000, और बाकी कितना बच गया 4 लाख, और बाकी यहां डिबेंचर में बच गए 2.5 लाख। ये दोनों आपस में सेटल हो गए और इस एंट्री की वजह से, इस सेटलमेंट की वजह से ये दोनों आपस में सेटल हो गए। कहां लिखा है सर ये दोनों सेटल हो गए? कहता है debenture holder agree take over the part of security rupees 180 rupees 250 satisfaction their claim. Debenture holder कहता है कि भैया तुम बिल्डिंग का मुझे 1,80,000 का हिस्सा दे दो और मैं अपना 2.5 लाख रुपए डिबेंचर छोड़ने को तैयार हो गया। तो ये दोनों आपस में सेटल हो गए। तो इस सेटलमेंट की वजह से हमारा फायदा हुआ और फायदा जो पहुंचा वो पहुंचा हमारा टोटल सत्तर का अस्सी का, 70,000 का, जिसकी एंट्री क्या होनी चाहिए हमारा डिबेंचर अकाउंट डेबिट, यानी 2.5 लाख का debenture cancel, building account credit एक अस्सी का बिल्डिंग क्रेडिट और रिकंस्ट्रक्शन, रिकंस्ट्रक्शन हमारा 70,000 रुपए का कैंसिल। समझ में आई बात ये? अगला पॉइंट कहता है डिबेंचर होल्डर, और बात चलती है किसके बीच में सर? बात चलती है कंपनी के बीच में और बात चलती है डिबेंचर होल्डर के बीच में। डिबेंचर होल्डर क्या कहता है और कंपनी क्या कहता है? कंपनी कहता है तेरे डिबेंचर तो पड़े हुए हैं, अब तू ब्याज का बता क्या करना है। कौन कहता है? कंपनी, ब्याज का बता क्या करना है। डिबेंचर होल्डर कहता है रुक जा भाई मैं समझाता हूं क्या करना है। डिबेंचर होल्डर कहता है कि मुझे फ्रेश इशू कर दे और, और जो एसेट्स फ्लोटेशन है तो ये तो भाई डराने के लिए, इसका कोई मतलब बनता नहीं। इन लियो ऑफ इंटरेस्ट बोलता है कि इंटरेस्ट भी उसके अंदर इंक्लूड कर तू और मेरे से 1.5 लाख ले ले, यानी मैं तुझे अभी 1.5 लाख रुपए नगद दे रहा हूं और तू ब्याज जो है उसी के अंदर जोड़ ले, और जो ब्याज पड़ा था और जो 1.5 लाख रुपए मैं नगद दे रहा हूं टोटल मिला, मिला के मुझे फ्रेश इशू कर दे। इसका मतलब सर 1,67,500 का फ्रेश इशू करना पड़ेगा, लेकिन मेरे पास पैसा कितना आएगा? एक सड़सठ पांच सौ का मैं फ्रेश इशू तो करूंगा, लेकिन वो पैसा मुझे कितना दे रहा है सर? पैसा तो सिर्फ 1.5 लाख ही दे रहा है, तो बैंक में आ गया 1.5 लाख, और वो इंटरेस्ट जो मेरा पहले से लाइबिलिटी बना हुआ था वो लाइबिलिटी खत्म हो जाएगा, इसलिए इंटरेस्ट क्या हो गया हमारा डेबिट हो गया और मैंने टोटल उसको डिबेंचर इशू कर दिया एक लाख सड़सठ हजार पाँच सौ रुपए का। क्लियर है? ठीक है, समझ में आया? अगले एडजस्टमेंट पे चलते हैं। अगले एडजस्टमेंट पे चला जाए। क्या कहता है एडजस्टमेंट में? The contingent liability claim debit pending against law materialize the full extent. However, the company could recover 40,000. These responsible settle by the issue of equity share. अगला तो कुछ नहीं है, the director of the convert loan into equity, वो तो सिंपल सी बात है, डायरेक्टर का लोन। अब इसकी बात समझो, ये क्या कहना चाह रहा है। अगर हम ध्यान से देखें तो हमारे पास एक कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी है। सर कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी है, कहाँ लिखा है? ये रहा लिखा आपके नोट में, कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी। इसका मतलब ये मेरे ऊपर बैलेंस शीट के अंदर इसलिए नहीं था क्योंकि ये अभी सस्पेंस में था कि देना है या नहीं देना है। लाइबिलिटी के अंदर वही पॉइंट आ सकता है जो कंफर्म हो जाए तुझे देना है, ठीक है ना। तो इसे बोला जाता है कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी। कितने का है सर? पचास हजार का। इसको समझते हैं। चलिए सर, पचास हजार का कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी है, इसको समझ लिया जाए क्या कहना चाह रहा है। आप ऐसे समझिए इसको, बड़ी सिंपल सी बात है ये। अरे मान लो एक कंपनी का ऑनर, या मान लेते हैं ये वर्कर है, ये वर्कर है, ध्यान रखना, और ये कंपनी है, ये है कंपनी, ठीक है, और ये है बैंक। थोड़ी देर के लिए थोड़ी सी स्टोरी बनाते हैं, समझ में आ जाएगा। ये कौन है? बैंक है। और हम अकाउंटिंग किसके लिए करते हैं? ये कलर कौन सा आ गया? अकाउंटिंग किसके लिए करते हैं बताओ? बैंक के लिए करेंगे, एम्प्लॉय के लिए करेंगे, कंपनी के लिए करेंगे, या सबके लिए करेंगे? भैया सिर्फ और सिर्फ हम कंपनी के लिए करेंगे। मैंने बैंक से लिया लोन, और उस लोन मतलब बैंक से एक मैंने लैपटॉप फाइनेंस कराया, सपोज करो एक लैपटॉप, और वो लैपटॉप उठा के दे दिया मैंने इसको, किसको, अपने वर्कर को, और वर्कर ने ये लैपटॉप उठा के दे दिया फ्रेंड को। इस लैपटॉप की कीमत थी पचास हजार, ठीक है। अब कंपनी बैंक वालों को पैसे देगा, और ये लैपटॉप पे अधिकार किसका है, इसके वर्कर का है या कंपनी का है? कंपनी का अधिकार है, ऑब्वियस सी बात है। कल के दिन वर्कर बोलेगा मैं जा रहा हूं, तो मैं बोलूंगा ठीक है भाई लैपटॉप दे जा। अब इसके दोस्त ने ये लैपटॉप खो दिया, खो दिया, यानी बोल रहा है भाई मैं गया था लेके लैपटॉप, पता ही नहीं चला चोरी हो गया। अब ये कंपनी को बोलता है कि भैया लैपटॉप हो गया है चोरी, कंपनी बैंक को बोलता है लैपटॉप हो गया है चोरी, बैंक बोलता है मुझे उससे क्या लेना देना, मैं तो आपसे पैसे लूंगा, मुझे तो ये पचास हजार रुपए का जो आपने लोन लिया था वो तो मैं आपसे पेमेंट लूंगा। क्या बैंक कहीं से गलत है? अब कंपनी को इसको पचास हजार देने पड़ेंगे। अब कंपनी कहेगा मैं थोड़ी बैंक को भरूंगा, भाई तू ही भर बैंक को, तो क्या कंपनी गलत है? नहीं है। अब ये कहेगा मैं क्यों भरूं, मेरा दोस्त भरेगा, क्या ये गलत है? नहीं, सब अपनी जगह सही है, ठीक है। अब हुआ ये, कंपनी ने क्या करा भाई, कंपनी को एक डर भी है कि एम्प्लॉय अब भाग जाए, मैं ज्यादा प्रेशराइज करूंगा तो मुझे ही देना पड़ सकता है ये पचास हजार रुपए। मैंने बोला एम्प्लॉय तू पैसे लेके आ, मुझे नहीं पता कहीं से भी लेके आ, और एम्प्लॉय बोला ठीक है मैं जा रहा हूं और चला गया। तो इसका मतलब भैया आए नहीं वो, तो फिर मेरी लाइबिलिटी बन गई वो तो, और अगर एम्प्लॉय वापस आ गया तो मेरे को पैसे मिल जाएंगे। तो यानी ये लाइबिलिटी कहीं ना कहीं अनसर्टेन है, तो मैं बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में शो नहीं करूंगा, मैं ये मान के चल रहा हूं मुझे एम्प्लॉय देगा और मैं जाकर बैंक वाले को दे दूंगा, तो मेरा ये कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी हो गया। कितने का? लेकिन जिस दिन ये भाग गया ये रियल लाइबिलिटी बन जाएगा पचास हजार। तो एक तरीके से मुझे बैंकर को पेमेंट करना पड़ेगा, बैंकर को क्या करना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ सकता है। क्लास।
तो हाँ जी भाई साहब, कहानी यहां तक थी कि पैसा देगा कौन। अब यहां पे कंपनी ने कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी बुक किया कितने का सर? पचास हजार का, यानी इसको पेमेंट करना है, और इधर इसको ऊपर भी लाइबिलिटी है। अब हुआ ऐसा, हुआ ऐसा, इसके दोस्त ने इसको दे दिए चालीस हजार। अब इसने बोला सर अब इससे ज्यादा नहीं होगा, मैं तो चालीस ही दूं, और इसको मजबूरन बैंक को कितना देना, ये क्या बोल सकता है ऐसा बैंक को, बैंक को कितना देना होगा? तो कहानी समझ में आ रही है। अब कंपनी एंट्री क्या करेगा, कंपनी का नुकसान कितने का, तो कंपनी बस दस हजार का कर देगा रिकंस्ट्रक्शन टू बैंक। समझना बात को, कंपनी एक एंट्री करेगा रिकंस्ट्रक्शन टू, क्योंकि मेरा रिकंस्ट्रक्शन नुकसान हो गया और बैंक से मुझे कितना पेमेंट करना पड़ गया। या फिर कंपनी ऐसे एंट्री कर सकता है कि मुझे पैसे मिले, तो क्या एंट्री करेगा, बैंक अकाउंट डेबिट टू जिससे भी मिला मेरा कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी, ठीक है, या एम्प्लॉय जिस वर्कर से मिला उसका नाम लिख लेंगे, बैंक अकाउंट डेबिट। अब फिर हम बैंक को पेमेंट करेंगे, तो बैंक को जब हम पेमेंट करना जाएंगे तो liability account debit to bank, और फिर क्रेडिट में दस हजार कम पड़ जाएंगे, सॉरी लाइबिलिटी अकाउंट डेबिट कितना हो जाएगा हमारा पचास, और टू बैंक, और जो कम पड़ेगा उसे कहाँ कंपनसेट कर देंगे, जो भी डिफरेंस आ रहा होगा रिकंस्ट्रक्शन। यानी मेरा कहानी समझाने का मतलब यही है कि भैया इसका एक अमाउंट लॉस हो गया दस हजार का, जो कि reconstruction account debit to bank हो जाएगा। समझे बात, reconstruction account debit to bank. यहां तक कहानी समझ में आया क्या है? अगर ऐसा सिचुएशन आए तो कैसे टेकल करना है, इसके दो वे हैं, मैं कर ही देता हूं। पहला वे, सर मेरे पास बैंक में पैसा आएगा और किससे आएगा सर, एम्प्लॉय से आएगा। कितने आएंगे सर, चालीस हजार आएंगे। दूसरा, मुझे मेरा बैंक वाले को पेमेंट करना है, सर कितना पेमेंट करना है कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी को, सर कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी को करना है पचास का पेमेंट, जिसमें मैंने बैंक से कितना पेमेंट कर दिया सर, उसको पूरे पचास पेमेंट किए।
अब इसके बाद देखा जाए, या फिर मैं इसको ऐसा कर सकता हूं, पूरे पेमेंट हो गए, अब इन दोनों एंट्री की वजह से मेरा हो गया नुकसान। क्या हो गया नुकसान? रिकंस्ट्रक्शन। और रिकंस्ट्रक्शन किससे नुकसान हो गया? कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी पचास हजार, दस हजार से। एक तो ये एंट्री बन जाता है यहाँ पे, समझिएगा, ये पैसा लेने का एंट्री है, ये पैसा देने का एंट्री है, और ये नेट में नुकसान को बुक करने का एंट्री है। इन तीनों एंट्री को जब मर्जिंग करेंगे तो एक ही एंट्री बनता है सर, रिकंस्ट्रक्शन और टू बैंक। देखिए बैंक से बैंक कट गया, बैंक क्रेडिट में बच गया कितना, ठीक है। एम्प्लॉय डेबिट है, इसको कॉन्टिंजेंट की कर देते हैं, एम्प्लॉय डेबिट कॉन्टिंजेंट, तो इससे कट जाएगा तो रिकंस्ट्रक्शन डेबिट आ जाएगा। एक तो ये तरीका है, दूसरा ये है। चलिए ये तो हमारा था एग्जाम्पल। अब हम आ जाते हैं रियल क्वेश्चन के ऊपर कि सर क्या करेंगे यहाँ पे, इतनी सारी बातें हैं तो क्या करना चाहिए। चलिए सर, चलिए कहता है the contingent liability claim pending in the court of law materialisation full extent. कहता है जो कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी था, क्लेम था डैमेज के लिए, यहां डैमेज वाली बात आ गई, मींस किसी को देना पड़ रहा होगा डैमेज के लिए, कोर्ट लॉ में मटेरियलाइज फुल एक्सटेंट, कोर्ट ने बोल दिया तू दे भाई इसको सारा। यानी जो मेरा ऊपर देखा था हमने कितने का था हमारा, पचास हजार का था कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी, कोर्ट ने बोल दिया तू सारा दे। आगे कहता है however company could recover forty thousand those who are responsible. Company ने बोला मैं पचास हजार देना पड़ रहा है तेरी वजह से, जो इस पचास हजार के बदले रिस्पॉन्सिबल था तू मेरे को पैसे दे। यानी बैंक था, कंपनी को बैंक को देना पड़ा और कंपनी ने रिकवर कर लिया रिस्पॉन्सिबल पर्सन से। सेम यहां पे बोला भैया जो रिस्पॉन्सिबल है उससे मैंने कितना रिकवर कर लिया, चालीस हजार, such damage settle rest by issue of share. और बाकी बोला भैया मैं तुम्हें शेयर दे देता हूं। यानी मैं जो पचास हजार का पेमेंट करने गया उसको, तो पचास हजार का पेमेंट करने का मतलब कौन था, डैमेज पेंडिंग या contingent liability. Contingent liability sir, contingent liability का पेमेंट कितना करना था सर? सर करना था पचास, जिसमें से मैं बैंक से दे पाया कितना सर, बैंक से मात्र दे पाया चालीस, और बोला बदले में दे दो क्या, इक्विटी शेयर कैपिटल। या फिर इसका एक और तरीके से कर लेते हैं, रुक जाइए रुक जाइए, या नेट करके कर दूं, इसको नेट करके कर दूं क्या दो एंट्री करके दिखाऊं? ये समझ में आ रहा है? लाइबिलिटी पचास, बैंक से पेमेंट चालीस, और नहीं ये भी नहीं होना चाहिए क्योंकि पहले तो हमें बैंक से पैसा मिला है, तो पूरी डिटेल में चल लेते हैं। नंबर वन, हुआ क्या होगा, मेरे पास पैसा आया होगा, आया होगा बैंक टू, मान लेते हैं कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी का डैमेज लिख देता हूं, ये कॉन्टिंजेंट अच्छा नहीं लग रहा, डैमेज, बैंक टू डैमेज, कितने आए मेरे पास? चालीस। अब यही डैमेज जो मेरे ऊपर था वो डैमेज मैं दे दूं उसको, जिसको देना था मुझे, तो मैं क्या करूंगा, डैमेज कैंसिल हो गया और टू मेरे पास से बैंक से पैसा चला गया। मेरे ऊपर डैमेज का क्लेम कितना था? पचास का। पचास में से चालीस का सेटलमेंट डन हो गया। मेरे पास पहले पैसे आए, वही पैसे उठा के दे दिए, और अल्टीमेटली देखोगे नॉकअप हो जाएगा ये एंट्री, तो कट जाएगा, जीरो बचेगा। अब मैं उसे दस हजार और दूंगा डैमेज का, तो मैंने बोला भैया फालतू मेरे जेब से जा रहे तो मैं करूंगा रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट डेबिट, और बदले में पैसे नहीं दे रहा, मैं तुम्हें क्या दे रहा हूं, इक्विटी शेयर कैपिटल, तो कितने रुपए चले जाएंगे? तो अल्टीमेटली आप अगर देखो तो इसका एंट्री सिर्फ क्या बनता है, एक एंट्री बनता है। लॉस बच्चे कह रहे हैं सर पचास हजार रिकंस्ट्रक्शन में तो पचास आएगा, मान गया आपका पचास हजार रुपए का लॉस है, चालीस फायदा भी तो हुआ, नेट में लॉस दस ही तो बचे। फायदा कहां से हुआ? क्योंकि रिकवर कर लिया मैंने। बताइए, पढ़ लीजिए एक बार। सर इक्विटी शेयर डेबिट नहीं होगा, इक्विटी शेयर हम इसको इशू करेंगे तो इशू करते टाइम पे क्रेडिट होता है हमेशा। मैं इसको फ्रेश इंटू कर, एंट्री कर दूं काट पीट के ही, या ये भी हो जाएगा आप फ्रेश एंट्री में सिर्फ मैं यही करता, मैंने कर दिया है, बाकी वीडियो आपको मिलेगा तो अपने हिसाब से अच्छे अच्छे साफ साफ राइटिंग में लिख लोगे आप। क्लियर? अगले पॉइंट पे आए। लास्ट वाले पॉइंट में दम ही नहीं है, कहता है कि डायरेक्टर के लोन को खत्म करके क्या दे दो, इक्विटी। तो एंट्री क्या बनेगा डायरेक्टर के लोन को खत्म करके? सर तीनों एंट्री लिखेंगे, तीनों एंट्री ना लिखें, सिर्फ एक एंट्री लिखें तब भी बात बन जाएगी। और मैं तो हमेशा से बोल रहा हूं कि एक ही एंट्री लिखो, वो समझाने के लिए डिटेल में कि ये पैसा नहीं तो मैं सिर्फ एक एंट्री कहता तो बच्चे पूछते सर पचास का क्या होगा, चालीस का क्या होगा, तो मैंने पचास का, चालीस का और दस का सबका बता दिया। तब भी मैं तो बोल रहा हूं सिर्फ इसकी करो एंट्री। बच्चे बोल रहे हैं सर एक फ्रेश एंट्री कर दो, ये लो फ्रेश एंट्री, एक ही एंट्री करोगे, टू इक्विटी शेयर कैपिटल, ये है फ्रेश एंट्री, एक एंट्री काम खत्म। आप इतनी देर से आईपीएल देख रहे थे, पढ़ लो, नहीं तो जो आईपीएल देख रहे हो उसी से फिर आपका भी बन जाएगा। ठीक है, अगली entry, the director agree to convert loan into the equity share. Director ने कन्वर्ट कर दिया loan into equity share. Sir director का लोन भी था क्या? बैलेंस शीट में चेक कर लेते हैं। भाई आ जाओ नीचे, एक लाख दिखा, एक लाख का लोन है, देखो एक लाख का लोन बोलता है इसको कन्वर्ट कर दो इक्विटी में, तो मेरे को इसको जीरो करना पड़ेगा। तो एंट्री क्या होगा बताओ? Loan account debit to, loan account debit to equity share capital, यही कर दे, loan account debit to equity share capital. मैं ऐसे कर रहा हूं, आपको बिल्कुल साफ साफ करना है। मेरा एक सवाल है, आप बताइए, बैलेंस शीट बनाना है? नहीं, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बनाना है, और वो रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बना दे, आप बना सकते हो, रिकंस्ट्रक्शन बन जाएगा ना। एक एंट्री और करना रह जाएगा, वो कौन से वाला? कैपिटल रिजर्व वाला, ठीक है ना, कैपिटल रिजर्व वाला रह जाएगा। यहां तक क्वेश्चन समझ में आ गया तो नए कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़े, ठीक है। बैलेंस शीट आप बना के देख ले, मैं तो कहूंगा सभी क्वेश्चंस की बैलेंस शीट बनाएं, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी मात्र। चलिए सर नया कॉन्सेप्ट, एक एग्जाम से पहले हर एक का किसी का ना हर एक चैप्टर के क्वेश्चंस के मैं एक एक क्वेश्चन करवाऊंगा। जैसे इसके अंदर दस एडजस्टमेंट है, कुछ छोटे एडजस्टमेंट है, कुछ बड़े एडजस्टमेंट है, ऐसे ही एक क्वेश्चन मैं बना के जिसके अंदर जितने मुश्किल से मुश्किल एडजस्टमेंट हो सकता है उन सबकी जनरल एंट्री करा दूंगा, लेकिन वो अभी कराने का फ़ायदा नहीं है, वो एग्जाम से पहले कराने का फ़ायदा रहेगा, ठीक है। अभी कराने में हमारा सिलेबस छूट जाएगा, क्योंकि प्रायोरिटी बच्चों के इंटरनल है, चाहे कुछ भी हो, बच्चे बोलते हैं सर सिलेबस खत्म करा दो, तो पहले किताबी बातें कर लेंगे, फिर एक्स्ट्रा एग्जाम की बातें करेंगे, ठीक है। तो सर एक और कॉन्सेप्ट आ जाता है हमारा, सरेंडर ऑफ शेयर्स।
Surrender of share. Sir surrender का मतलब क्या होता है? सरेंडर ऑफ शेयर कह रहे हैं सरेंडर का मतलब आत्मसमर्पण। एक तरीके से सरेंडर का मतलब होता है अपने अधिकार को छोड़ देना। अब होगा क्या, ध्यान देना, क्वेश्चन वही है पूरा, लेकिन काफी बच्चे बोलते हैं सर पूरा हमें रिकंस्ट्रक्शन चैप्टर आता है, इसमें सरेंडर वाला टॉपिक नहीं आता। और सबसे आसान मैं मानता हूं सरेंडर वाला ही टॉपिक है। सर होता क्या है जनरली, मान लिया जाए, मुझे जवाब देना, अब जो बच्चे ध्यान से सुनेंगे ना और ध्यान से देखेंगे तो आंसर फट से आ जाएगा, नहीं तो फिर गलत ही आंसर आ जाएगा। मैंने कहा कि मेरे पास इक्विटी शेयर कैपिटल है एक लाख दस रुपए का एक, तो टोटल दस लाख का। Now board of director decided, sir क्या करा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने, बोला कि इसको पहले रिड्यूस कर दो। हम क्या करेंगे, बोलेंगे भाई इक्विटी शेयर होल्डर अब तू मान ले तेरे शेयर को कम कर रहे हैं, रिड्यूस कर रहे हैं, नंबर ऑफ शेयर्स को, फेस वैल्यू को रिड्यूस नहीं कर रहे, पहले तो तेरे नंबर ऑफ शेयर्स को रिड्यूस कर रहे हैं। एक लाख शेयर थे ना तेरे पास, तेरे को चालीस हजार शेयर दे दिया जा रहा है। बाकी चालीस हजार शेयर देने के बाद अब जो बच गया, कितने शेयर बच गए सर? सिंपल सी बात है, साठ हजार। इस साठ हजार में अगर देखा जाए नॉर्मली क्वेश्चन में करते थे तो हो जाता था फायदा, लेकिन हमने बोला ये फायदा नहीं है, इसको अभी फायदे में नहीं गिनना। अभी इस शेयर को हमने अपने पास रख के रखा है, रखा हुआ है, रखा हुआ है इस शेयर्स को। फायदा तब होता है जब उस शेयर को कैंसिल कर देते हैं, और शेयर को कैंसिल करने के लिए क्या करना पड़ता है, डेबिट करना पड़ता है। अभी मैं डेबिट नहीं करूंगा, ठीक है ना, सिर्फ मैंने अपने पास रखा हुआ है, तो फायदा तो है नहीं सर। मैंने कहा कि आपके पहले दस रुपए के हिसाब से थे, यानी पहले जो हुआ करता था आपका, अब जो आपके पास शेयर्स की वैल्यू है वो कितने की हो गई, और पहले कितना हुआ करता था, और फायदा कितने का हो गया, नहीं हुआ, मैंने कैंसिल नहीं किया ना, रखा हुआ है, अभी तक तो कोई फायदा नहीं हुआ। जब तक मैं इसको ना बोल दूं कि मैं छह हजार को कैंसिल कर रहा हूं तो फायदा कैसे होगा। अब मैंने कहा भाई एक काम और करते हैं, थोड़ा सा और तेरे ऊपर रूल थोड़ा सा मुश्किल करना जा रहे हैं, एक काम करते हैं, अब तेरे पास शेयर कितने बता, बोला चालीस हजार। अब चालीस हजार कितने वाले, दस वाले, मैंने तेरे वाले शेयर को अब कर दिया दो रुपए का, अब तेरे शेयर को कितने का कर दिया मैंने, यानी अब तू मालिक जो होगा ना वो होगा चालीस हजार शेयर का ही, लेकिन अब दो रुपए के हिसाब से होगा। यानी अब तू मालिक बचा कितने का, अस्सी का। पहले मालिक कितने का था, उससे पहले मालिक कितने का था, लेकिन उसको तो अभी छोड़ देते हैं, अभी फिलहाल इस मालिक का चार लाख से और अस्सी हजार पे जो पहुंचा है इसमें, अब यहां पे फायदा होगा क्योंकि मैंने उसके शेयर्स को रिड्यूस नहीं किया, शेयर के वैल्यू को रिड्यूस कर दिया पर शेयर को। अब फायदा होगा। इस केस में जर्नल एंट्री क्या निकल के आएगा, मैं बोलूंगा भैया equity share capital account debit, sir पूरे दस लाख लिखूंगा मैं, ध्यान दीजिएगा, और टू इक्विटी शेयर कैपिटल नए वाले चार लाख के, और to surrender share, surrender share करवा लिए इससे छह लाख के। क्या करवा लिए इससे, सरेंडर करवा लिए कि भाई दे दे तू मेरे को, मैं इसका साथ जो भी करना होगा मैं कर लूंगा, तू मुझे शेयर दे दे बस। उसके बाद मैंने बोला फिर से ये वाला जो न्यू इक्विटी शेयर था फिर कैंसिल कर दिया, फिर मैंने बोला तेरा इक्विटी शेयर खत्म कर इसको भाई तू, अब तेरे को नया इक्विटी शेयर देंगे हम, कितने का, अस्सी हजार। अब मेरा हो गया फायदा, इक्विटी reconstruction. यहां तक समझ में आ रहा है? मेरा सवाल शुरू होगा अब। मेरे पास एक डिबेंचर था, देखते हैं आप कितना होशियारी से सोचते हो। मेरे पास एक डिबेंचर है और डिबेंचर की कीमत है एक लाख। डिबेंचर की कीमत कितनी सर? एक लाख। और मैंने कहा भाई डिबेंचर होल्डर एक काम करते हैं, तेरे को दो लाख पचास हजार रुपए का, दो लाख पचास हजार रुपए का तुझे हम दे देते हैं क्या, शेयर्स। और ये शेयर्स देंगे कहां से, जो हमारे पास पड़ा हुआ है रिजर्व में। यानी भाई मैंने एक लाख क्यों लिखा यहां, कितना बताया था मैंने, एक लाख बताया था, चार लाख कर दो। चार लाख का डिबेंचर था, उसमें से ढाई लाख रुपए का मैं तुझे शेयर दे दूंगा, और जो तेरे बच गए ना कितने, तू भूल जा इसको, तू भूल जा, ये पैसे नहीं देंगे हम तुम्हें।
समझ में आया क्या हुआ यहाँ? चार लाख रुपए डिबेंचर होल्डर को देने थे, जिसमें से डेढ़ लाख रुपए उसने वेव ऑफ कर दिए और बाकी के पैसे के बदले मैंने उसे इशू कर दिए क्या? मेरा यहाँ पे बता दो फायदा, फायदा या फिर बता दो नुकसान, या सर कुछ नहीं हुआ, बताइए। बच्चों ने कहा सर, निशा ने कहा डेढ़ लाख का प्रॉफिट, गुनगुन ने कहा सर चार का प्रॉफिट, एमडी ने कहा डेढ़ का प्रॉफिट, डेढ़ का प्रॉफिट, अमाउंट भी बताना है, सिर्फ प्रॉफिट लॉस से बात नहीं बनेगी। डेढ़ का प्रॉफिट, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख, बताइए चार लाख क्या, बताइए कितने का, बताओ क्या हुआ, कितने का, वन फिफ्टी लॉस कितने का, वन फिफ्टी। ध्यान आते देना, डिबेंचर होल्डर आया मेरे पास, मैंने बोला तेरे कितने पैसे देने हैं, मैंने बोला डेढ़ तो तू भूल जा, और कितने देने हैं, मेरे पास कुछ कबाड़ा सामान पड़ा हुआ था, मैंने ले जा, वो मेरा बिक भी नहीं रहा था, वो कबाड़ा सामान मेरे पास जो पड़ा हुआ था मैं फेंकने जा रहा था, मैंने ये ले और तू चल, और वो जो मेरा पुराना सामान पड़ा हुआ था वो बिक भी नहीं रहा था, तो मैंने उसको दिया अपने जेब से क्या, और डिबेंचर मेरा खत्म हो गया, कितने का, तो फायदा कितना हुआ, चार। यहां पे प्रॉफिट होगा सर, आप ये बात समझिए ना, डिबेंचर होल्डर को जो इक्विटी शेयर दे रहे हो वो कंपनी का इक्विटी शेयर नहीं है, पहले से किसी से छीना हुआ इक्विटी शेयर है, उसमें थोड़ी आपका कुछ गया था। मैं अब ये कह सकता हूं सर सरेंडर शेयर ना ये अब कम हो जाएगा, ये जो छह लाख रुपए साठ हजार का था जिसमें से आपने तो दे ही दिए होंगे पच्चीस हजार, तो ये पच्चीस हजार से घट जाएगा। अभी भी आपके पास सरेंडर शेयर होंगे कितने, यानी यहाँ प्रॉफिट कितना है? जर्नल एंट्री देखोगे, डिबेंचर अकाउंट डेबिट कितने का, खत्म, टू रिकंस्ट्रक्शन, या हाँ टू रिकंस्ट्रक्शन कितने का फायदा सर? शेयर तो दिया नहीं, दे रहे हैं ना। अब सरेंडर शेयर आपके पास पड़ा हुआ था, कितना निकालोगे? कितने की जरूरत है सरेंडर शेयर की? निकाल लिया, हमारे पास पड़ा हुआ था क्रेडिट में और डेबिट करके निकाल लिया ढाई, और किसको दे दिया मैंने? टू डिबेंचर, या फिर नहीं क्या दिया मैंने, इक्विटी शेयर कैपिटल इशू कर दिया मैंने ढाई लाख का, डिबेंचर होल्डर को नहीं। समझ में आई बात? एक और सवाल पूछा जाए, एक और सवाल पूछा जाए, चार लाख का मतलब मेरे, देखो मैं प्रॉफिट एंड लॉस तब मैं डिटरमाइन करूँगा जब मैं अपने पॉकेट से निकाल के कुछ देना पड़ रहा है। यहाँ पे मैंने अपने पॉकेट से नहीं दिखाया, किसी से लेके किसी को दे दिया तो सारा मेरा प्रॉफिट ही हो गया, बस मेरा लाइबिलिटी कम हो गया। मैं अगर कह दूँ यहाँ पे मेरे पास लोन है दो लाख रुपए का, मेरे पास लोन है दो लाख रुपए का, ध्यान देना, मैंने बीस हजार का पेमेंट कर दिया, एक लाख का मैंने इक्विटी शेयर इशू कर दिया, और मैंने बोला भैया जो बच गए तेरे अस्सी हजार वो तू जा भूल। अब बताओ फायदा नुकसान। बीस हजार का कैश पेमेंट कर दिया, एक लाख के मैंने बोले तू शेयर ले जा और अस्सी हजार तू जा भूल। अब बताओ फायदा नुकसान कितना, बताइए फायदा नुकसान। सरेंडर शेयर में जब तक ना बोला जाए सरेंडर शेयर कंसिडर करेंगे। तो सर यहाँ पे फायदा हो जाएगा, और फायदा जो होगा हमारा एक लाख अस्सी हजार रुपए का प्रॉफिट होगा। तो मेरा समझाने का मतलब था जो सरेंडर शेयर में से अगर हम किसी लाइबिलिटी की पेमेंट कर रहे होते हैं ना, तो वो लाइबिलिटी की पेमेंट नहीं मानी जाती, पूरा लाइबिलिटी ही मान लिया जाता है कि प्रॉफिट में चला गया हमारा। समझ रहे हो बात? यही हो रहा है यहाँ पे अभी तक। अब बात आती है सर अभी भी तो सरेंडर शेयर बच गए हमारे पास, अब एक सवाल में बोला जाए या ना बोला जाए सबसे लास्ट में इसको कैंसिल कर दो, पूरा सवाल खत्म हो गया। अब कैंसिल करो, कैंसिल कैसे करेंगे? ये क्रेडिट कर रखा है हमारे पास, क्रेडिट में साढ़े तीन लाख का पड़ा हुआ है, तो कैंसिल कैसे करोगे सर? डेबिट कर देंगे।
सर डेबिट कर दिया, अब ये फायदा हो गया हमारा पूरा, यानी जो इक्विटी शेयर होल्डर से हम फायदा 6 लाख का कर रहे थे ना, एट द टाइम सरेंडर, उस टाइम पे फायदा को, प्रॉफिट को बुक मत करो, पहले बीच में देख लो कोई ट्रांजैक्शन तो नहीं कर लिया उस शेयर से। अगर वो सारे शेयर से ट्रांजैक्शन होने के बाद भी कुछ बच गए हैं तो फाइनली लास्ट में कैंसिल करके उसको प्रॉफिट करो। अगर मैं यहाँ पे डिबेंचर होल्डर को कुछ नहीं देता, लोन को कुछ नहीं देता और सवाल में कुछ नहीं कहता, तो एक एंट्री और लास्ट में मार देता, surrender share account debit to reconstruction, पूरे 6 लाख रुपए से बात खत्म हो जाता। समझे बात आप? एक एंट्री तो हम कर चुके थे, equity share holder agree to surrender the company, मैं दोबारा कर देता हूं उसको, मिटा के दोबारा समझ लेते हैं, इसलिए मैंने बोला था ये सवाल में थोड़ा सा देखिए। कहता है प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड एरियर 5 साल के लिए, कोई बात नहीं, कोर्ट ने अप्रूवल दे दिया भाई, रिकंस्ट्रक्शन कर लो तुम। कहता है इक्विटी शेयर कन्वर्ट इतने का करना है, तो भैया कन्वर्ट करना है ना इक्विटी शेयर, तो इक्विटी शेयर हम कैपिटल लिख देंगे कौन से वाला, ओल्ड वाला, और टू इक्विटी शेयर कैपिटल लिख देंगे कौन से वाला, न्यू वाला। पहले भी भाई साहब 7.5 लाख का रहेगा और अब भी 7.5 लाख का रहेगा, फर्क ये हो जाएगा पहले हमारा था पिछहत्तर हजार का, अब कितने का हो गया है, 1.5 लाख का। अब कितने का हो गया है, न्यू वाले नंबर जो होंगे वो होंगे 1.5 लाख और ये 5 रुपए का हो चुका है, और पुराने वाले नंबर कितने थे, 75,000 और ये 10 रुपए का हुआ करता था। बस ये चेंजेस हुआ, इसमें नो प्रॉफिट नो लॉस वाली बात है। पहली एंट्री में देखिए कहता है हमारा इक्विटी शेयर को कन्वर्ट कर दो, बस कन्वर्ट कर दो उसे। तो पहले कितने का, 7.5 का था, कन्वर्ट करके मैंने मल्टीप्लाई करके चेक किया तो अब भी 7.5 का हो रहा, तो फायदा हुआ ही नहीं। अगली लाइन में कहता है कि equity share holder agree surrender 80% holding, okay अभी भी कोई फायदा नहीं हुआ। कहता है इक्विटी शेयर होल्डर 80% शेयर को सरेंडर करने को तैयार हो गया, तो भैया फिर से न्यू वाले इक्विटी शेयर को ले लेते हैं, न्यू इक्विटी शेयर खत्म करो और to surrender share, to surrender share 80% किसका, इसका बताओ 80% क्या होता है, एक लाख बीस हजार, एक हजार, एक लाख बीस हजार कह रहे हो इंटू में 5 है ना, तो 6 लाख। अब समझ में आ रहा होगा थोड़ा बहुत मैंने क्या किया है, आ रहा है समझ में, बताइए। और आपकी किताब का सबसे आसान चैप्टर है ये, कहता है preference share holder agree forgo their right unpaid dividend. Preference share बोलता है भैया मैं नहीं लूंगा अपने dividend. They also agree to reduce the each preference share 10 to 80। बोलता है भैया ना तो मैं डिविडेंड ले रहा हूं, तो डिविडेंड नहीं दे रहा हूं तो, तो पहले भी नहीं दे रहा था मैं तेरे को। अब तूने कहा कि भाई 100 वाले को 80 कर दें, ये मेरे लिए काम की चीज है। तो preference share capital account debit था कितने का भैया प्रेफरेंस शेयर? 5 लाख का। और to new preference share capital कहता है 80% यानी 4 लाख का, और टू reconstruction. बताइए आगे, creditor agree reduce their claim 2/5 of consideration getting the share 90,000 out of surrender share. Creditor कहता है कि भैया मैं अपना 2/5 छोड़ने को तैयार हूं। क्रेडिटर, क्रेडिटर था कितने का चेक कर लेते हैं, क्रेडिटर 7.5 का था। ये कहता है कि भाई मैं अपना दो बटा सात, two by fifth, two by fifth part, creditor agree to reduce their claim by 2/5 in consideration, लेकिन 2/5 मैं छोड़ूंगा, बदले में मैं लूंगा भी, गेटिंग 90,000 शेयर सरेंडर शेयर। तो 2/5 कितना होता है इसका? बोलता है भैया मैं 3 लाख रुपए के अपने क्रेडिटर राइट को छोड़ने जा रहा हूं, तू बस मुझे एक काम कर यार, 90,000 क्या दे दे मुझे, 90,000 रुपए हैं ये, share of 90,000 out of surrender equity. हमारे पास सरेंडर में कितना पड़ा हुआ है? 6 लाख। नंबर कितने पड़े हुए हैं? एक बीस, एक बीस, नब्बे इंटू पाँच। अब ये कंफ्यूजन है कि नंबर गेटिंग कहता है कि शेयर ऑफ 90,000, ठीक है। कहता है भाई मेरे को एक काम कर, 90,000 शेयर दे दे जो 5 रुपए वाले हैं ना तेरे पास, 5 वाले ही है ना, 5 वाले हैं तो नौ पंचे पैंतालीस, 4.5 लाख का मुझे क्या कर शेयर दे दे, बात खत्म कर कहानी। और बाकी दूसरा वाला पार्ट है ना वो एज इट इज है, उसके ऊपर ध्यान नहीं लगाना तुम्हें। अब मुझे बता दो यहाँ कितने का फायदा कितने का नुकसान। बाकी 4.50 होगा ना, बताओ। क्रेडिटर बोलता है मैं 2/5 हिस्सा छोड़ दूंगा, लेकिन तभी मैं छोड़ूंगा तू मुझे 90,000 शेयर दे दे। हो गया डन। बाकी 4.50 की बात मत कर, वो एज इट इज रहेगा, रहेगा ही रहेगा। बताइए यहां प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ? भाई साहब 3 लाख रुपए अपने छोड़ने के बदले 4.5 लाख का शेयर ले जा रहा है वो।
यहाँ पे सर सबसे पहले तो क्रेडिटर, सर कितने क्रेडिटर राइट ऑफ हो रहे हैं और बदले में हम इसे अपने जेब से कुछ नहीं दे रहे, तो पूरा फायदा। अब भाई तेरे को शेयर दे देते हैं हम, तो पहले सरेंडर शेयर को निकाल ले, चार पचास का सरेंडर शेयर निकाल लिया, अब दे देते हैं तेरे को, ले। सबका बीइंग वैसे ही लिखना है, share surrender, equity share issue. एक बच्चे ने कहा दूसरा एंट्री बता दो सर। सर प्रेफरेंस शेयर जो था ना, पहले था हमारा कितने प्रेफरेंस शेयर, और सौ का था, अब बोला पांच हजार को अब अस्सी का कर दो, और भाई बाकी के जो बच गए डिफरेंस वो क्या हो गया हमारा। अगले एंट्री पे चले, कहता है अनसिक्योर्ड लोन कन्वर्ट इनटू पिछहत्तर हजार equity share out of the surrender share remaining loan waiver. कितने शेयर ले रहे हैं? पिछहत्तर हजार। इतने शेयर है भी हमारे पास? हाँ तीस हजार बचे ना। मेरे को वही लग रहा है कहीं ना कहीं अमाउंट में मिसिंग हो गया, वही मैं सोच रहा हूँ। ये रहा, किताब में से तो लिया था क्वेश्चन, आया नहीं, कैसे टाइप करना है भाई? भाई ये अमाउंट है, गलती है टाइपिंग में, मैंने इतना कुछ कहानी सुना दिया इसके पीछे, बताओ। नब्बे हजार अमाउंट, यहाँ अमाउंट कर देते हैं बस, ठीक है। यानी वो अमाउंट था, और हमारा दो दस का वैसे फायदा और ये भी फायदा, टोटल तीन का फायदा होगा, समझ तो गए होगे। आगे कहता है कि भाई अनसिक्योर्ड लोन, अनसिक्योर्ड लोन ये रहा एक लाख पच्चीस हजार, कहता है अनसिक्योर्ड लोन एक पच्चीस, तेरे को कन्वर्ट कर रहे हैं पिछहत्तर हजार इक्विटी में, ये भी रुपीस ही होगा पिछहत्तर हजार, देखना ये भी रुपीस है, तेरे को पिछहत्तर हजार, हाँ पचहत्तर हजार रुपए का तुझे इक्विटी शेयर दे रहे हैं आउट ऑफ सरेंडर शेयर, और बाकी के तू भूल जा। यानी लोन वाले को मेरे को जो लोन वाले को पेमेंट करना था वो करना था एक लाख पच्चीस हजार, लेकिन देखा जाए तो मैं इसे पचहत्तर हजार रुपए का शेयर तो दे रहा हूं और बाकी का जो इसका पचास हजार है मैंने मना ही कर दिया, और इस पिछहत्तर हजार के बदले भी मैं कौन सा शेयर दे रहा हूं, सरेंडर वाला। तो बताओ फायदा पूरे एक लाख पच्चीस हजार का। तो अनसिक्योर्ड लोन लोन अकाउंट डेबिट एक लाख पच्चीस टू रिकंस्ट्रक्शन एक लाख पच्चीस हजार। आज मेरे को टाइम पता नहीं क्यों कम लग रहा है बहुत ज्यादा ना, एक सवाल और पेंडिंग है अभी भी। इसके बाद अगली एंट्री में surrender share, surrender share to reconstruction, equity share कितने? कहता है surrender share not utilise cancel कर दो भाई साहब, जो सरेंडर शेयर आप यूटिलाइज नहीं कर पाए कैंसिल कर दो। तो हमने सरेंडर शेयर नब्बे और पिछहत्तर, नब्बे हजार और पिछहत्तर हजार रुपए की बात कर लेते हैं हम। तो नब्बे हजार और पिछहत्तर हजार हो गए हमारे एक लाख पैंसठ हजार यूज कर चुके हैं छह लाख में से, टोटल छह लाख का था, एक पैंसठ बोल रहा बाकी अब यूज ही नहीं हो रहा भाई, इसको कैंसिल करो, अब फायदा हो जाएगा। तो जो बाकी यूज नहीं हो पाया उसको कैंसिल करते हैं, तो हम करेंगे surrender share, share account debit to, to क्या, रिकंस्ट्रक्शन चार लाख बताइए कोई डाउट, क्लियर। आगे assets are to be reduce as under, assets को बोला गया खत्म कर दो, कम कर दो, एज अंडर मतलब ये रहा, गुडविल को पचहत्तर से कम करो, प्लांट को एक लाख से कम करो, इक्विपमेंट को दो बीस हजार से कम करो, बुक डेट्स को यानी डेटर को चालीस से कम करो, इन्वेंट्री को पांच से कम करो, all intangible fictitious asset return इसको जीरो कर दो, any surplus left should be utilise writing of plant and machinery for further. ये वाली लाइन जो है ना एक अलग लाइन बोल दी इस सवाल के अंदर। कॉस्ट ऑफ रिकंस्ट्रक्शन पता है भैया कि कॉस्ट ऑफ रिकंस्ट्रक्शन क्या करना है। फर्दर दस हजार रुपए share issue existing share holder increase the working capital के लिए हमने क्या करा, और शेयर इशू कर दिया हमने वर्किंग कैपिटल के लिए, तो इसके लिए हमें बैंक में पैसा मिल जाएगा फुल्ली पेड एंड सब्सक्राइब। पहले हम हैं यहाँ पे, पहले गुडविल को कम करते हैं, सबको कम कर देते हैं क्लिक करके, ठीक है। तो एंट्री कहाँ करें सर, बहुत बड़ी एंट्री हो जाएगी, चलिए मैं करता हूँ रिकंस्ट्रक्शन, थोड़ा स्मॉल लिख दूंगा। क्या क्या कम करना है, टू, पहले गुडविल, टू प्लांट, प्लांट है, यार प्लांट और इक्विपमेंट दो चीजें हैं क्या इसमें? नहीं, इसमें हाँ प्लांट एंड मशीनरी, नहीं नहीं, प्लांट एंड मशीनरी, चलो प्लांट, प्लांट के बाद इक्विपमेंट, इक्विपमेंट के बाद बुक डेट यानी डेटर, डेटर के बाद इन्वेंट्री यानी स्टॉक, इन्वेंट्री तक हो गया। एंड ऑल इंटेंजिबल एसेट्स, तो चेक कर लीजिए इंटेंजिबल एसेट्स कौन से हैं और सारे। गुडविल हो गया, एक प्रॉफिट एंड लॉस 5 लाख है और एक पेटेंट है एक पच्चीस, तो प्रॉफिट एंड लॉस और टू पेटेंट। चलिए सर अमाउंट फटाफट से लिख दीजिए। गुडविल का 1 लाख टोटल कर लीजिए, एक पच्चीस नौ लाख। चलिए हो गया, समझ में आया। आगे कहता है any surplus left to utilise return of plant and machinery further. कहता है अगर कोई सरप्लस मिला तो और प्लांट एंड मशीनरी को कम कर दो। चलिए समझेंगे क्या कह रहा है बाद में। रिकंस्ट्रक्शन का खर्चा है तो क्या एंट्री होनी चाहिए? रिकंस्ट्रक्शन टू बैंक, सर कितने रुपए का? कहता है और शेयर वर्किंग कैपिटल के लिए इशू कहते हो, कहता है फर्दर 1 लाख इक्विटी शेयर। अब भैया रुपीज है या रुपए, बताओ जल्दी देखते हो। 1 लाख फर्दर रुपीज 1 लाख, यहाँ रुपीज है नहीं है, अरे क्या कर रहे हो। कहता है फर्दर 1 lakh share were issued existing share holder to increase working capital, the issue was fully subscribe and paid. मैंने पुराने शेयर होल्डर को बुलाया, मैंने बोला भाई आजा तेरे को और शेयर हम इशू कर देते हैं, तो भैया उसने बोला ठीक है, बाकी पैसे भी दे दिए, तो मेरे बैंक में पैसे आ जाएँगे 1 लाख शेयर। और शेयर था कितने का सर, याद करो शेयर को मैंने रिड्यूस कर करके कर करके कहाँ तक लेके आ गया था, नहीं याद? पांच रुपए ना, पांच रुपए का था। तो ये हो गया पांच लाख टू इक्विटी शेयर कैपिटल। बच्चे बोलेंगे सर ये डायरेक्ट कर रहे हो आप, चलेगा इतनी एंट्री के बाद डायरेक्ट वैसे होना चाहिए bank account debit to share application, share application account debit to equity share capital. आप डायरेक्ट भी कर सकते हो क्योंकि वन एंट्री करा किया जा सकता है इस पॉइंट ऑफ व्यू से। आप दो चाहो तो इसको दो कर लेना। समझ में आ रहा है मैं किस दो की बात कर रहा हूं? ठीक है, आगे आइए सर। सब कुछ तो हो गया लेकिन एक लाइन समझ में नहीं आ गया, ड्राफ्ट जर्नल एंट्री और प्रिपेयर रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट। तो अब रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट के अंदर आपको मिलेगा एक पॉइंट, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस नहीं लिया है इसमें, लिया नहीं मैंने, हाँ बारह हजार, कोई बात नहीं ले लेते हैं। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस रह गया लेना बारह हजार पाँच सौ, तो कोई बात नहीं, वो तो यहाँ लेना है, यहाँ तो मेरे पास है जगह, बारह पाँच सौ इसमें जोड़ दो। अब, अब देखो रिकंस्ट्रक्शन में फायदा सारा by equity share capital, equity share capital surrender वाला जो हमने किया था उससे कितने का फायदा पहुंचा था, ये रहा, कहाँ गया, ये रहा चार लाख बाय, और कहां से फायदा पहुंचा था सर, लोन, लोन से कितने का, एक, और कहां से फायदा पहुंचा था सर, और था लोन क्या है, क्रेडिटर, कितने का, क्रेडिटर से कितना पहुंचा था, तीन लाख। और कहां से फायदा पहुंचा था सर, किससे, प्रेफरेंस शेयर से फायदा था, प्रेफरेंस शेयर एक लाख का ना, एक लाख। नुकसान का तो लाइन है गुडविल To plant, to equipment, to profit and loss, to preliminary expense, to debtor और टू स्टॉक और to patent, sir goodwill 75, plant, equipment, debtor, sir inventory, sir P and L, अरे ओहो यहां से गड़बड़ हो गया, 5 लाख प्रिलिमिनरी, डेटर, स्टॉक, पेटेंट, एक पचहत्तर। अब जब आप यहां पे टोटल करेंगे तो दो जगह बैलेंस निकल सकता है, हो सकता है इस साइड निकले, हो सकता है इस साइड निकले। चलिए देखते हैं किस साइड निकलता है। पॉइंट एट रिपीट कर दो, एट तो अभी करेंगे ना, अभी करा नहीं है एट। सर नौ साठ, इधर का टोटल नौ साठ, क्या आ रहा है सत्ताईस पांच सौ,
माइनस नाइन सर इस साइड।
और इधर का टोटल, अब देखिए ध्यान दीजिएगा, जो इधर का टोटल ज्यादा आ गया और जितने भी सवाल आपने किए थे सभी के अंदर इधर का टोटल ज्यादा था, इधर कैपिटल रिजर्व निकल रहा था, लेकिन यहां हुआ क्या, इधर का टोटल ज्यादा आ गया। तो सवाल कहता है कि अगर आपका गलती से इधर का टोटल ज्यादा आ रहा हो, कहता है any surplus left should utilise written down plant and machinery further. अगर आपको जरूरत लगे तो आप एडजस्टमेंट करने के लिए प्लांट एंड मशीनरी का इस्तेमाल कर सकते हो सरप्लस के तौर पे। तो अब हमारा इधर का टोटल कितना है, यानी यहां पे तो इसने कह दिया कि प्लांट हमारा रिड्यूस हो जाएगा एक लाख से, लेकिन भैया इसी एक लाख की वजह से हमारा सारा गड़बड़ हो गया खेल। तो अब हम यहां पे दो तरीके हैं, मैं यहां पे प्लांट बाय साइड में क्रेडिट करके दोबारा बढ़ा दूं, बाय प्लांट, और सर कितने से डिफरेंस आ रहा है, सत्ताईस हजार पांच सौ से सत्तानवे, सत्ताईस हजार। यानी इसके अंदर अगर इधर बैलेंसिंग फिगर निकल रहा है तो चिंता के विषय नहीं है, अगर इधर बैलेंस शीट मिल रहा है तो उसको प्लांट से मैच करिए, ये कहने का मतलब है इसका। अब इसकी जनरल एंट्री एक करनी पड़ेगी आपको। आपको प्लांट को सत्ताईस हजार पाँच सौ से अब क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि क्रेडिट का मतलब बढ़ रहा है रिकंस्ट्रक्शन। एक एंट्री और कर देंगे हम। गलत आ रहा है, कितना आ रहा है इधर? तो यही है सत्तानवे पच्चीस सौ और नौ साठ उसका टोटल था। साठ और बहत्तर का डिफरेंस कितना होता है? तो किसने बताया ये? बारह पाँच सौ है भाई। आप सब कैलकुलेटर छोड़ दो, बारह पाँच सौ। कॉन्सेप्ट समझना है मेनली। ये रहा आपके सामने सवाल।